Hi guys, welcome back to another video of Economics on your Tips. बड़े दिनों के बाद, जी हाँ, after very very long time we gonna start economics again from the beginning, क्योंकि जनाब टर्म वन टर्म टू से रिलेटेड सारी कहानी आ चुकी है। स्टार्टिंग के सारे चैप्टर इन्होंने उड़ा दिए हैं, start directly money and banking से किया है। तो जनाब आज हम करने वाले हैं Money and banking को, and most probably money and banking को करने का एक अजीब तरीका करने वाले हैं। जी हाँ, आज हम उस नॉर्मल स्टैंडर्ड पेटेंट राइट तरीके से नहीं करने वाले हैं। आज हम Money and banking को एमसीक्यू सॉल्विंग के पैटर्न के अंदर करने वाले हैं। जी हाँ, जैसे देखो सिंपल सा कॉन्सेप्ट है यार, तुम्हारे अब टर्म वन और टर्म टू का कॉन्सेप्ट लग गया है। अब क्योंकि टर्म वन टर्म टू हो गया है तो हमको लिखने वाला कॉन्सेप्ट तो चाहिए ही नहीं। हमें लिखने वाला कॉन्सेप्ट चाहिए क्या? बिल्कुल भी नहीं चाहिए। हमें कॉन्सेप्ट चाहिए सिर्फ वो जहां पर हम बहुत ही इजीली एमसीक्यू का सॉल्यूशन दे सके, जहां पर हम बहुत ही इजीली अपने सवालों के जवाब निकाल सके। तो आज हम Money and banking को कुछ इसी प्रकार से करने वाले हैं जिससे आप सभी Money and banking को एमसीक्यू के अंदर फोड़ डाले, तोड़ डाले, मरोड़ डाले। तो एक बार सभी से गुजारिश है बेटा, फटाफट से जाके शेयर कर दो और उसके बाद हम लोग बस दो मिनट के अंदर करते हैं अपने आज की क्लास का आरंभ। जल्दी come on guys, come on guys, faster faster. बहुत बढ़िया, शाबाश बेटा, शाबाश, बहुत बढ़िया, ग्रेट ग्रेट ग्रेट। एक बार सभी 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 जाके सभी जाके शेयर कर दीजिए and will gonna start today as fast as possible. जल्दी, ओके बेटा, चलिए तो शुरू करते हैं हमारी आज की कक्षा को। Will gonna start today's class of master premium OP. Okay, that's great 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 great, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। तो बालकों देखो, पेन पेपर कॉपी उठा लो, क्योंकि बिना पेन पेपर कॉपी के अपना काम जो है नहीं चलने वाला है। ठीक है जी, तो चले आरंभ करते हैं। Let's get started. सो भाइयों और बहनों, Money and banking, देखो सिंपल सी बात है, ये पूरी की पूरी एक यूनिट है जिसके अंदर मनी और बैंकिंग इन दोनों का मर्जर किया गया है। क्या किया गया है? मनी और बैंकिंग इन दोनों का मर्जर किया गया है। ठीक है जी, तो इसलिए आप लोगों को यह समझना है कि ये दोनों चैप्टर आपस में किस प्रकार से लिंक है और इनसे रिलेटेड करंट अफेयर वाले कौन-कौन से क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल यार, Money and banking से रिलेटेड बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जो कि आपसे पूछी जा सकती है। जैसे फॉर एग्जांपल, क्या आप ऐसा कोई टाइम बता सकते हैं जहां पर एसएलआर भारत के अंदर हंड्रेड परसेंट हो गया था? क्या आप कोई एक ऐसा टाइम बता सकते हैं? ये Money and banking का ही क्वेश्चन है, ठीक है, ये एमसीक्यू के अंदर आ सकता है। कब हुआ था जनाब? ये हुआ था आठ नवंबर दो हज़ार सोलह के उपरांत। आठ नवंबर दो हज़ार सोलह ये एक ऐसी तारीख है जिसके बाद एसएलआर को बैंकों ने, और मतलब आरबीआई ने बैंकों के एसएलआर को सौ प्रतिशत तक बढ़ा दिया था। ये तारीख कहलाती है वो तारीख जहां भारत में हुआ था डीमोनेटाइजेशन। पांच सौ और हजार के नोट को मोदी जी रात को आठ बजे आके बंद कर गए थे।
ये क्या है? ये कॉन्सेप्ट जरूर Money and banking का है, पर है आपके जनरल नॉलेज का, करंट अफेयर से रिलेटेड बहुत सारी चीजें हैं जो कि यहां पर इससे रिलेटेड पूछी जाती हैं। ठीक है जी, तो इसलिए ध्यान रखें कि Money and banking बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट करता है और Money and banking से बहुत सारे क्वेश्चन आ सकते हैं। चलिए लेट्स गेट स्टार्ट। ठीक है, और अब तक अगर आप लोगों ने हमारा प्रीमियम बैच ज्वाइन नहीं किया है, बालका तो कहां है तू, कहां है तू? 2 अगस्त से मेरा ब्रह्मास्त्र प्रीमियम बैच लॉन्च होने जा रहा है Unacademy के ऊपर। तो अगर अब तक आप लोगों ने एनरोल नहीं किया तो बेटा फटाफट से जाके एनरोल कर लो, क्योंकि यहां पर गौरव जेके कोड की मदद से हम लोग इंडिया की सबसे बड़ी नो डाउट आर्मी को क्रिएट कर रहे हैं। ठीक है जी, तो ध्यान रखो कि जब समय है ना, समय रहते समझदारी मिलना बहुत ज्यादा जरूरी है, और समय रहते अगर समझदारी ना मिले तो प्रॉब्लम आ जाती है। चलिए, और अब अगर अभी आप 12 महीने के लेते हो तो 2 महीने का आपको एक्स्ट्रा मिलेगा मेरी तरफ से। चलिए let's get started with money. अब समझना, जब हम मनी की बात करते हैं तो मनी जो है ना कई सारी डेफिनेशन को पोस्ट ऑन करती है। सो बेसिकली आपकी पुस्तक के अंदर मनी से रिलेटेड 2-4 डेफिनेशन आप लोगों को देखने को मिल रही हैं। मनी का मतलब क्या होता है, सिंपल भाषा में बोलूं, जो कि जनरली मीडियम ऑफ एक्सचेंज की तरह मानी जाती है, जो कि मेजर ऑफ वैल्यू है, यानी कि जिसके बेसिस पर प्राइस डिसाइड किया जाता है, स्टोर ऑफ वैल्यू है, means of standard for deferred payment है। डेफर्ड पेमेंट एक वर्ड है बेटा, इसका मतलब होता है उधार। इसका मतलब क्या होता है? उधार। वही उधार जो दुकानदार कहते हैं ना, आज नगद उधार कल, आज नगद कल उधार, तो ये वही उधार है। तो मनी क्या है? मनी एक ऐसी चीज है जिसको हम मीडियम ऑफ एक्सचेंज की तरह कार्य कर सकते हैं, जिसको हम मेजर ऑफ वैल्यू की तरह कार्य कर सकते हैं, जिसको हम संभाल के रख सकते हैं और जिसके बदले में उधार इजीली मिल जाए। अगर मैं आप लोगों से बात करूं तो जनाब एक चीज समझना, unit of account, unit of account क्या होता है? यूनिट ऑफ अकाउंट का मतलब होता है basically currency of any country. छोटी छोटी सी चीजें हैं जो कि आप लोगों को कहीं भी पूछी जा सकती हैं, तो इसलिए आप एक चीज याद रखो, जब भी आप इन क्लासेस को अटेंड कर रहे हैं, यूट्यूब पे अगर आप लोग अटेंड कर रहे हैं, तो जो भी मैं यहां पर लिखता हूं वो हर एक वर्ड आपको अपनी कॉपी के अंदर, पुस्तकों के अंदर लिखना है। ठीक है जी, ओके खुशी बेटा, अगर आप आज सब्सक्रिप्शन ले रहे हो तो फटाफट जाके ले लो, don't think much right away. ठीक है, मतलब जाके फटाफट से ले लो। एक सेकंड रुको, शुरू कर रहे हैं अपन कुछ टॉपिक्स को लेकर, कुछ पॉइंट्स को लेकर। ठीक है जी, चलिए हम आगे समझते हैं हम मनी से रिलेटेड कुछ बेसिक से कॉन्सेप्ट्स, जिसको हम सबसे पहले बोलते हैं, ये functions of money तो छोड़ो, ठीक है, सबसे इंपॉर्टेंट जो डेफिनेशन है वो है मनी सप्लाई की। अब मनी सप्लाई क्या होती है ध्यान से समझ लेना। मनी सप्लाई का मतलब होता है it refers to the total volume of money held by the public at a particular point of time.
मनी सप्लाई का मतलब क्या होता है कि एक पर्टिकुलर पॉइंट ऑफ टाइम पे पब्लिक के हाथ में कितना पैसा पड़ा हुआ है उसको हम बोलते हैं मनी सप्लाई। और मनी सप्लाई के जो मेजर्स होते हैं वो होते हैं M one, M two, M three and M four. ठीक है जी, ये बेसिकली आपके कोर्स के अंदर नहीं है तो आपको इनके बारे में ज्यादा डिटेल के अंदर नहीं पढ़ना है, बट इस चीज का याद रखना है कि मनी सप्लाई का मतलब क्या होता है, एक पर्टिकुलर पॉइंट ऑफ टाइम के ऊपर बाजार में कितना पैसा पड़ा है। अब यहीं से एक ऐसा एमसीक्यू जनरेट कर रहा हूं, यहीं से एक ऐसा एमसीक्यू जनरेट कर रहा हूं जिससे दिमाग घूम जाएगा। मुझे यह बताओ कि मनी सप्लाई क्या स्टॉक कॉन्सेप्ट है या फिर फ्लो कॉन्सेप्ट? एक ऐसा सवाल है जो कि शायद आप कभी देखो भी ना, बोले स्टॉक और फ्लो तो पहले है ही, वो तो टर्म टू के अंदर चला गया, बट मनी सप्लाई तो टर्म वन के अंदर है। और ये सवाल आ सकता है कि मनी सप्लाई कौन सा कॉन्सेप्ट है, स्टॉक कॉन्सेप्ट है या फ्लो कॉन्सेप्ट है? Everyone, money supply stock concept है या flow concept? Everyone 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 everyone, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। तो मनी सप्लाई जनाब स्टॉक कॉन्सेप्ट है। कौन सा कॉन्सेप्ट है? स्टॉक कॉन्सेप्ट है। स्टॉक कॉन्सेप्ट का मतलब क्या हुआ? वो कॉन्सेप्ट जो कि एक पर्टिकुलर पॉइंट ऑफ टाइम पे पूछा जाता है। ठीक है, so money supply is a stock concept, अपनी अपनी कॉपियों के अंदर लिख लेना। अगला जो कॉन्सेप्ट आपके काम का है वो होता है फिएट मनी। अब भैया फिएट मनी किसे कहते हैं? F I A T, fiat money किसे कहा जाता है? समझना, जब भी हम यहां पर नोट छापते हैं, नोट कैसे छपते हैं किसी को पता है? ध्यान समझना, समझो नोट कैसे छपते हैं। फॉर एग्जांपल ये पकड़ते हैं हम आरबीआई, इसके पास क्या है? इसके पास अवेलेबल होती है जनाब प्रिंटिंग मशीन। क्या होती है? इसके पास अवेलेबल होती है भाई साहब प्रिंटिंग मशीन। अब क्योंकि इसके पास प्रिंटिंग मशीन अवेलेबल होती है तो ये नोट छाप सकती है, बोलो हाँ। अब यार एक बात सोचो कि अगर इसके पास प्रिंटिंग मशीन अवेलेबल है तो क्या ये अनलिमिटेड नोट छाप सकती है? हाँ जी, क्या ये अनलिमिटेड नोट छाप सकती है? Everyone, I want everyone to answer over here. अगर इसके पास नोट छापने की मशीन है तो क्या ये अनलिमिटेड नोट छाप सकती है? और अनलिमिटेड नोट छाप कर क्या भारत की गरीबी मिटा सकती है? सीधा सवाल पूछ रहा हूं, सीधा से जवाब देना। तो इसका जवाब है जनाब नहीं। आरबीआई के पास भले ही नोट छापने की मशीन है पर वो अनगिनत नोट नहीं छापती है, क्योंकि वो जितने ज्यादा नोट छापेगी, नोट छापने से बढ़ती है मनी सप्लाई, नोट छापने से बढ़ती है मनी सप्लाई, और जिस चीज की होती है सप्लाई उस चीज की कम होती है वैल्यू, और जिस चीज की कम होती है वैल्यू उसकी पड़ती है रिक्वायरमेंट ज्यादा। क्या होता है? उसकी रिक्वायरमेंट ज्यादा पड़ती है। तो अगर आरबीआई ज्यादा नोट छापेगी तो इससे नुकसान होगा ना कि फायदा होगा। नुकसान कैसे होगा? आप पहले देखते थे लोग सौ रुपए में पूरा महीना काट देते थे, देखते थे कि लोग सौ रुपए में पूरा महीना निकाल देते हैं भाई साहब, ठीक है। अब एक लाख रुपया महीना जो है ना वो भी कम पड़ जाता है कुछ लोगों के लिए। तो ये क्या है, यहां पर पैसा तो वही है, पर क्योंकि सप्लाई बढ़ गई है इसलिए उसकी वैल्यू बहुत ज्यादा कम हो गई। सबको समझ में आ गया तो बोलिए हाँ। सबको समझ में आ गया तो बोलिए हाँ। क्लियर है? तो आरबीआई के पास ऑल दो नोट छापने की मशीन है, पर वो अनलिमिटेड नोट नहीं छाप सकती। अब वो नोट कैसे छापती है? ये हमारी आरबीआई हो गई, ठीक है, ये हमारी हो गई गवर्नमेंट। तो जब भी आरबीआई को नोट छापने पड़ते हैं, सरकार को जरूरत पड़ती है भाई साहब बाजार में नोट चाहिए, तो वो जाती है आरबीआई के पास, ठीक है। आरबीआई को बोलते हैं जनाब नोट छापने, आरबीआई नोट छाप के दे देगी, पर उन नोट के बदले एक फिजिकल कमोडिटी रखती है। क्या रखती है? एक फिजिकल कमोडिटी रखते हैं, जिसको हम सीधी भाषा में बोलते हैं गोल्ड। क्या बोलते हैं बेटा? जिसको हम सिंपल भाषा में बोला जाता है गोल्ड, ठीक है। अब क्या है, ये तो होता है normal procedure, this is basically a normal procedure कि किस प्रकार से नोट छपते हैं। बट जब इमरजेंसी की कंडीशन होती है, जब जैसे फॉर एग्जांपल भारत में नुकसान हो रहा है, इकोनॉमी कोलैप्स होने वाली है, तो in case of emergency government जो है आरबीआई से नोट मांगती है without giving any physical commodity. मतलब गोल्ड दिए बिना ही गवर्नमेंट जो है वो आरबीआई से नोट छपवा रही है, क्योंकि ये नेशनल इमरजेंसी का सवाल है या किसी और पर्टिकुलर कंडीशन में जहां पर इमरजेंसी है, पैसे की अर्जेंट रिक्वायरमेंट है, वहां पर गवर्नमेंट आरबीआई से नोट छपवाती है without giving any physical commodity. इस प्रकार की इमरजेंसी मनी को लिखना बेटा, fiat money is also known as emergency money. इस इमरजेंसी मनी को हम बोलते हैं फिएट मनी, जिसके बदले में कोई भी फिजिकल कमोडिटी नहीं दी जाती। सबको क्लियर हो गया? सबको क्लियर हो गया? सबको क्लियर हो गया? Everyone, I want everyone to answer. क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, शाबाश, बहुत बढ़िया, दैट्स ग्रेट, दैट्स ग्रेट. ठीक है, समझ में आ गया कि फिएट मनी क्या होता है, क्लियर हो गया ना? अब समझो, हमारा जो बैंकिंग सिस्टम है वो बेसिकली दो प्रकार के मेन बैंकों को डिस्ट्रीब्यूट करता है। कितने प्रकार के? दो प्रकार के बैंकों को डिस्ट्रीब्यूट करता है। एक होते हैं हमारे कमर्शियल बैंक और एक होते हैं तुम्हारे इनके पिताजी, जिसको हम कहते हैं आरबीआई। आरबीआई का मतलब है भारत का रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। क्या बोलता है? Reserve bank of India. Reserve bank of India जनाब एक अप्रैल 1935 से भारत का रिजर्व बैंक बना था, मतलब भारत का सेंट्रल बैंक बना था, जो कि आरबीआई एक्ट 1934 के तहत जिसको सेंट्रलाइज बैंक या फिर भारत का सेंट्रल बैंक कहा गया था। ठीक है, एमसीक्यू से रिलेटेड बहुत सारी चीजें मिल गई एवरीवन, एमसीक्यू से रिलेटेड बहुत सारी चीजें मिल गई इसके अंदर। RBI reserve bank of India 1 अप्रैल 1935 एक्ट, 1 अप्रैल ओ एक्ट जो था वो 1934 के तहत कहा गया है। अब समझना, ये दोनों भारत के अंदर अलग-अलग प्रकार के रोल अदा करती हैं। ये दोनों भारत के अंदर अलग-अलग प्रकार के रोल अदा करती है। कैसे रोल अदा करती है, ध्यान समझना। आरबीआई जो है वो कभी भी पब्लिक के पास नहीं जाती। आरबीआई जो है वो कभी भी पब्लिक के पास नहीं जाती। RBI has basically no direct connection with public. RBI के कनेक्शन बेसिकली कमर्शियल बैंक्स के साथ होते हैं या फिर हमारी गवर्नमेंट के साथ होते हैं। ठीक है, और जो हमारी कमर्शियल बैंक्स हैं ये फिर जाती हैं पब्लिक के पास, ये जाती है पब्लिक के पास। तो क्या हम यहां पर ये कह सकते हैं कि बैंकिंग सिस्टम के अंदर स्केलर चेन अप्लाई हो रहा है? बोलिए, बैंकिंग सिस्टम के अंदर स्केलर चेन का प्रिंसिपल अप्लाई हो रहा है। I want everyone to answer over here. क्या हम ये कह सकते हैं कि बैंकिंग सिस्टम के अंदर स्केलर चेन का प्रिंसिपल अपनाया हो रहा है? ये यहां जाता है और ये यहां जाता है। अब बात आता है इनके काम क्या होते हैं। तो सबसे पहले हम कमर्शियल बैंक को पकड़ते जनाब, इसका काम क्या है? कमर्शियल बैंक होते कौन से? जो आप अपने अड़ोसी पड़ोसी के अंदर देखते हैं, आपका जहां पर खाता है वो कमर्शियल बैंक है। फॉर एग्जांपल पकड़ लो, आपका खाता मान लो एसबीआई में है, पीएनबी में है, बैंक ऑफ इंडिया में है, ठीक है, या किसी भी और बैंक के अंदर है, वो होते हैं कमर्शियल बैंक। इनका मेन मोटिव क्या होता है? इनका मेन मोटिव होता है accepting deposit, accepting deposit, granting loans, और बीच में जो आया उससे कमा लो पैसा, यानी कि क्लियर। इनका जो कार्य होता है वो क्या होता है? एक्सेप्टिंग डिपॉजिट, ग्रांटिंग लोन, और जो बीच का पैसा है उस पैसे को वो क्या करते हैं? उस पैसे का वो बना लेते हैं प्रॉफिट। अब जो एमसीक्यू आएगा वो सुनना, जो प्रॉफिट ऑफ कमर्शियल बैंक होता है उसको बोला जाता है स्प्रेड। क्या बोला जाता है? स्प्रेड। लिखो सारे के सारे, the profit of commercial bank is primarily known as spread. Clear हो गया? क्लियर हो गया everyone? The profit of commercial bank is primarily known as spread. अब समझना ये प्रॉफिट कैसे बनता है, ध्यान से समझेंगे सारे के सारे। समझो हम क्या करते हैं, जब भी हमारे पास पैसे एक्स्ट्रा पड़े होते हैं हमारे पास, हमारे पिताजी के पास, तो वो क्या करते हैं, उस पैसे को ले जाके कहां जमा करा देते हैं? अपने पड़ोसी बैंक में, जहां पर हमारा होता है फलाना दिन का खाता। ये तो सबको पता है, ठीक है। अब हम वो पैसा जमा क्यों कराते हैं? क्यों कराते हैं बैंक में पैसा जमा क्यों कराते हैं? क्योंकि हमारा पैसा घर पे पड़े पड़े बढ़ेगा नहीं, पर बैंक में जाएगा तो कम से कम 4% तो ब्याज देगा, ठीक है, लालची आदमी। तो समझना, ये है हम साधारण पब्लिक और ये है तुम्हारा कमर्शियल बैंक, ठीक है। हमारे पास एक्स्ट्रा पैसा आया, हमने पैसा बैंक पे जमा करा दिया।
क्लियर हो गया? ये हमने क्या करा दी? डिपॉजिट। डिपॉजिट के बदले बैंक आपको ब्याज देगा, जो ब्याज की दर होती है 4% पर एनम के हिसाब से आपको ब्याज मिलता है। कितना? 4% के आपसे हिसाब से आपको ब्याज मिलता है। अब यहां पर एक और पॉइंट है जो कि आपको ध्यान रखना है, एक और पॉइंट है जो कि आपको ध्यान रखना है। ये 4% ब्याज कैसे मिलता है? 1% in every 3 months, basically known as quarter. Her quarter के अंदर आप लोगों को 1% का ब्याज मिलता है। एमसीक्यू रिलेटेड हर एक चीज काम की है, हर एक चीज यहां पर काम की है कि ये ब्याज कैसे मिलता है। 1% मिलता है हर 3 महीने में। अपनी चाहो आपके बैंक में अगर खाते वाते हैं और आपके पास पासबुक है तो जाके एक बार चेक कर लेना, ठीक है जी। तो ये 4% जो है बैंक हमको देता है, हमारे पैसे को बैंक ले जाता है और चढ़ा देता है लोन पर। कहां चढ़ा देता है? लोन पर, ठीक है। और इसके बदले बैंक को क्या मिलता है? इंटरेस्ट मिलता है, जिसकी रेट अप्रोक्सीमेटली 9% पर एनम की रेट से बैंक को ब्याज मिलता है। क्लियर हो गया? ये बैंक का एक बेसिक प्रोसीजर है कि हमारा जो बैंक है वो कुछ इस प्रकार से यहां पर काम करता है। क्लियर? आगे समझो। अब यहां पर जो ये रेट है, इस रेट को बोला जाता है लेंडिंग रेट। क्या बोला जाता है? लेंडिंग रेट। देख लो भाई एक बार सारे के सारे। What is lending rate? The rate at which, एक ऐसी रेट जिसके ऊपर कमर्शियल बैंक लोन देती है जनरल पब्लिक को, वो कहलाती है लेंडिंग रेट। उसी प्रकार से जिस रेट पर हम पैसा जमा कराते हैं बैंक में और बैंक हमें पैसा देती है, उसको बैंक बोलती है बोरोइंग रेट। क्या बोलती है? Borrowing rate. क्लियर? और इसके बीच का जो डिफरेंस होता है, the profit of bank 5% is known as spread. क्या होता है? स्प्रेड। क्लियर हो गया सबको? तो बोलिए हाँ, सबको क्लियर हो गया? लेंडिंग रेट, बोरोइंग रेट और स्प्रेड क्लियर हो गया सबको? हाँ जनाब, क्लियर हो गया? Say yes और no everyone, come on faster. सबको क्लियर हो गया ना? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, great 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 great, बहुत बढ़िया, शाबाश, ये हुई ना बात, बहुत बढ़िया। खुशबू, खुशबू ने अभी अभी Unacademy प्लस का सब्सक्रिप्शन लिया है। खुशबू, फोड़ देंगे, तोड़ देंगे, मरोड़ देंगे बेटा। चलो आ जाओ, आगे बढ़ते हैं अगले टॉपिक के ऊपर, आगे समझते हैं। ये तो हो गया बैंक का प्रोसीजर। अब इसके बाद हमारे आते हैं पिताजी के पास। पिताजी कौन है? पिताजी है आरबीआई। आरबीआई पे जाने से पहले एक छोटा सा कॉन्सेप्ट है जिसको समझना आप लोगों के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है। वो छोटा सा कॉन्सेप्ट क्या है? वो छोटा सा कॉन्सेप्ट है कि ये 5% के अंदर क्या बैंक का गुजारा चल जाता है? क्या 5% के अंदर बैंक का गुजारा चल जाता है? तो इसका जवाब है जनाब नहीं। 5% के अंदर तो बैंक का गुजारा नहीं चलता है। अगर 5% के अंदर बैंक का गुजारा नहीं चलता तो बैंक पैसे कैसे कमाती है? तो बैंक जो होती है हमारी कमर्शियल बैंक, उसके पैसे कमाने के तरीके को बोला जाता है क्रेडिट क्रिएशन। क्या बोला जाता है? क्रेडिट क्रिएशन या फिर money creation by commercial bank. लिख लो इस चीज को।
लिख लो भाई इस चीज को। The process through which commercial banks earn money is known as credit creation और money creation. ठीक है, बहुत सारे बच्चे थे, हमने अभी थोड़े दिन पहले एमसीक्यू लिया था, money क्रिएशन का नाम याद था, क्रेडिट क्रिएशन सुनते ही डपोल संग हो गए। तो money क्रिएशन को जनाब हम क्रेडिट क्रिएशन भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? क्रेडिट क्रिएशन भी बोलते हैं। ठीक है जी, तो हम क्या कर रहे हैं, क्योंकि हमारे पास एमसीक्यू है तो हम एक बार ओवरव्यू कर रहे हैं इस पूरे के पूरे प्रोसेस को। क्या कर रहे हैं? ओवरव्यू कर रहे हैं पूरे के पूरे प्रोसेस को, ताकि सारा का सारा तुम क्या करो, समझ जाओ। सारा का सारा तुम क्या करो, समझ जाओ। ठीक है, यहां समझो, हमारा जो कमर्शियल बैंक होता है वो होता है गाय। क्या होता है? हमारा कमर्शियल बैंक होता है जनाब गाय। गाय क्यों होता है? क्योंकि इसका पिताजी जो इसको बोलेगा इसको मजबूरन वही करना पड़ेगा। एंड हु इज पिताजी? पिताजी इज आरबीआई। हु इज पिताजी? पिताजी इज आरबीआई। तो आरबीआई जैसा बोलेगा कमर्शियल बैंक वैसा ही करेगा। अब कैसे काम होता है, मान लो आपने एक लाख रुपया, या थोड़ा सस्ता लेते हैं अपन, एक हजार रुपया लेते हैं, एक हजार रुपया क्या करा, कमर्शियल बैंक में ले जाके जमा करा दिया। मेरे पास एक हजार रुपए कोला कोला आया था, वो होता है ना अपने मामी फूफी, ठीक है, मौसी, वो आती है भाई साहब आते। अच्छा, हमको उस, उनके आने की खुशी नहीं होती, खुशी होती है वो कब जाएंगी, क्योंकि जब वो घर से निकल रही होती हैं तो उनका हाथ उनके पर्स के अंदर जाता है, वहां से एक नोट निकलता है, पचास का, सौ का, दो सौ का, पांच सौ का, डिपेंडिंग अपॉन द रिक्वायरमेंट. ठीक है, एक ऐसा नोट निकलता है कि बस वो नोट देखकर अंदर से ऐसा चौड़ सी फीलिंग आती है, आज होगी कमाई, तैयार है। फिर क्या होता है, फिर वो मौसी आती है, ले बेटा, पर नहीं नहीं, अपन एक्टिंग करने में एक्सपर्ट आते हो यूं, अरे नहीं नहीं नहीं, अरे नहीं हम नहीं लेंगे, यूं करके यूं हाथ यूं छुपा देते हैं। आगे से मम्मी बीच में आ जाती है एम्पायर बन के, नहीं इसको नहीं दोगे। अपन अंदर से सोचते ही बोले अपनी वाली मम्मी है क्या, क्या कमाई हो रही है, कमाई नहीं करने। अच्छा कॉमर्स वाले आदमी और मम्मी फिफ्टी फिफ्टी कर लेना, मान तो जाओ यार, ठीक है। फिर वो जैसे तैसे करके हाथ में यूं उल्टा सीधा फंसा के यूं गाड़ देती हूं नोट को, फिर आपकी हाथ में आ जाता है, और जैसे ही आता है आप सरक लेते हो, सरक लेते चुपचाप। क्यों बोले, पता है उनकी भी औलाद है और मम्मी भी अपनी है, उनकी भी औलाद है, मम्मी भी अपनी, फाइनेंस डिपार्टमेंट मम्मी का तगड़ा है जी, फाइनेंस डिपार्टमेंट मम्मी का तगड़ा। साला जो नोट आया ना दो सौ का पूरा का पूरा जाएगा उन्हीं के बच्चों को। तो मेरे को आज तक समझ में नहीं आया, जब यहीं ट्रांसफर होना है तो फिर इतनी नेतागिरी क्यों होती है? मतलब जब यहीं ट्रांसफर होना है तो इतनी नेतागिरी आखिर होती क्यों है भाई साहब? ऐसे तो, तो हमें क्यों खुश करते हो? तो मान लो तुम्हारी कोई चाची, मा, मामी, फूफी, मौसी कोई तुम्हें हजार रुपए देगा जिनकी कोई औलाद नहीं है फिलहाल। अब तुम कहां गए? बैंक में गए, कमर्शियल बैंक में गए जनाब कि मुझे जो ये पैसे हैं वो जमा कराने, मुझे जो ये पैसे हैं वो जमा कराने। अब आपने पैसे जमा करा दिए, बैंक खुश, बैंक के चेहरे पे आ गई मुस्कान, ओए होए पर बैंक के ऊपर बैठे पिताजी, तो पिताजी बैंक को क्या बोलते हैं कि आपके पास जो हजार रुपए है उसको दो टुकड़ों में तोड़िए, एक है 800, दूसरा है 200। जनाब ये जो 800 होता है ना, ये प्रॉफिट क्रिएटिंग मनी है। क्या है? प्रॉफिट क्रिएटिंग मनी है बैंकों के लिए। बैंक जितना ज्यादा यहां पर रखेगी उतना ज्यादा प्रॉफिट कमाएगी, और ये बैंक रखती है कि ताकि वो क्या दे पाए, लोन दे पाए। तो बैंक जितना ज्यादा लोन देगी उतना ज्यादा पैसा कमाएगी। इसको एक पेपर पे लिख लेना, बैंक जितना ज्यादा लोन देगी उतना ज्यादा पैसा जनरेट करेगी। तो अगर आरबीआई को कभी भी बैंकों के हाथ से पैसा छीनना हो तो वो कुछ नहीं करते, बैंकों को लोन देने से मना कर देते। आरबीआई ने जैसे ही बैंकों को लोन देने से मना किया, इनका पैसा कमाने की श्रद्धा खत्म हो गई। ठीक है, अच्छा ये 800 रुपए से अगर वो कमाते तो बाकी 200 का क्या होता है? बाकी 200 के दो टुकड़े होते हैं। इसको जैसे 200 को बोलते हैं एलआरआर। एलआरआर का मतलब क्या होता है बेटा? लीगल रिजर्व रेशो बोल लो या बेसिकली रिक्वायरमेंट बोल लो। ठीक है, लीगल रिजर्व रेशो बोल लो या लीगल रिजर्व रिक्वायरमेंट बोल लो। ठीक है जी, अब ये एलआरआर दो टुकड़ों में टूटता है, एक होता है सीआरआर, एक होता है एसएलआर। सीआरआर को हम कहते हैं कैश रिजर्व रेशियो। क्या बोलते हैं? Cash reserve ratio. और एसएलआर जो होता है उसको हम क्या बोलते हैं? उसको हम बोलते हैं स्टैटोरी लिक्विडिटी रेशियो। क्या बोलते हैं? Statutory liquidity ratio. ठीक है, पूरा प्रोसीजर यहीं समझा रहा हूं ताकि बाद में नुकसान प्रॉब्लम परेशानी ना हो। ठीक है जी, अब देखो यहां पर जो ये हजार रुपए हमने बैंक में जमा कराए, बैंक उसमें से 800 रुपए तो लोन पर चढ़ा देगा जहां से वो पैसा कमा रहा है। बाकी जो 200 रुपए रहे उसमें से एक पोर्शन वो सीआरआर के नाम का निकालेगा एक गस्सा, और दूसरा गस्सा एसएलआर के नाम का निकालेगा। जो सीआरआर के नाम का गस्सा है वो किसके पास चढ़ा देगा? बाबा के पास जाके थोड़ा सा प्रसाद चढ़ा देगा, बाबा के पास जाके थोड़ा सा प्रसाद चढ़ा देगा। तो ये सीआरआर जो था ये आरबीआई के पास जाके क्या हो गया? डिपॉजिट हो गया कि भैया अब आरबीआई अब तुम्हारे हवाले वतन साथियों, जो भी करना है कर लो। ठीक है, और दूसरी चीज, ये जो दूसरा पोर्शन है एसएलआर का, स्टैटोरी लिक्विडिटी रेशियो, ये बैंक रखती है खुद के पास। क्यों रखती है? खुद के पास रखती है। क्यों रखेगी बोलो? ये खुद के पास बैंक इसलिए रखती है ताकि कल को आप पहुंच गए एटीएम, अब क्या करोगे? पैसा कहां से निकालोगे? अगर बैंक आपके पूरे हजार रुपए को ही लोन पे चढ़ा देगी तो आप पे पैसा निकालने के लिए बैंक कहां से बचेगा? ठीक है, हाँ स्टैटोरी तो बोल रहा हूं बेटा, स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशियो। ठीक है, तो यहां पर बेसिकली जो एसएलआर होता है वो बैंक एटीएम के लिए या फिर विड्रॉल के लिए रखती है। एटीएम, एटीएम से विड्रॉल हो गया या डायरेक्ट काउंटर से विड्रॉल हो गया, उसके लिए जो बैंक है इसको रखती है। अब समझना, ये जो पूरा कॉन्सेप्ट हमने पढ़ा, यहां से बैंक की कमाई मुझे एक जगह निकली। कौन सी जगह निकली कोई बताएगा? यहां से बैंक की कमाई सिर्फ और सिर्फ यहां से निकल रही है। बोलिए हां, बैंक की कोरी कमाई, दूसरे दूसरा कलर दो भैया, हाँ, बैंक की जो कोरी कमाई है वो क्या यहां से निकल रही है? एवरीवन बोलो मेरे साथ, हाँ। बैंक की कोरी कमाई सिर्फ और सिर्फ यहां से निकल रही है, यानी कि लोन देने से निकल रही है। तो बैंक जितना ज्यादा लोन देगी उतना ज्यादा बैंक को फायदा होगा। बैंक जितना ज्यादा लोन देगी उतना ज्यादा बैंक को फायदा होगा, और जितना ज्यादा पैसा वो खुद की जेब में रखेगी उतना उसको नुकसान होगा। ठीक है, अब बैंक जो पैसा कमाती है इसका एक बेसिक सा प्रोसीजर है, उस प्रोसीजर को आप बहुत सिंपल तरीके से डायरेक्ट फॉर्मूला बेस कर लो। ठीक है, अपन ज्यादा दिमाग लगाएंगे नहीं, क्योंकि बेसिकली आप लोगों के सारा का सारा कॉन्सेप्ट जो है ना वो मिट्टी पलेद हो चुका है, क्योंकि सीबीएसई ने कंप्लीटली एमसीक्यू बेस यहां पर दे दिया है। ठीक है जी, तो सिंपल सा प्रोसीजर ये समझ लो कि मान लो आपके बैंक ने जो आपने हजार रुपए जमा कराए थे उसमें से बैंक ने आठ सौ रुपए लोन पे चढ़ा दिए और दो सौ रुपए जो है वो एलआरआर पे रख दिए, क्योंकि आरबीआई ने उसको बोला था कि यहां चुपचाप रख दियो। ठीक है, अब इसके अंदर उसने आरबीआई को कितना दिया या कहां क्या करा उससे हमें कोई लेना देना नहीं है। ठीक है, अब आगे समझो, ये जो चीज है आठ सौ की लोन पे, इससे बैंक को निकलने वाला है प्रॉफिट। तो बैंक क्या करती है, इस पैसे को चढ़ा देती है लोन पे। अब समझना, बहुत सिंपल सा प्रोसीजर है, एक छोटा सा प्रोसीजर समझा रहा हूं। बैंक जितना ज्यादा लोन पे चढ़ाएगी उतना ज्यादा प्रॉफिट होगा। तो हम ये कह सकते हैं that profit of bank is directly proportional to loan, is directly proportional to loan, और we could say the profit of bank is indirectly proportional to, से सुनो, जितना ज्यादा लोन पे रखेगी उतना ज्यादा इसको फायदा होगा, और जितना ज्यादा वो यहां रखेगी उतना ज्यादा उसको नुकसान होगा। समझ में आ रही है मेरी बात? ठीक है, so if LRR legal reserve requirement increases, your profit of bank reduces. जैसे जैसे एलआरआर बढ़ेगा वैसे वैसे बैंक का प्रॉफिट कम होगा। जैसे जैसे एलआरआर बढ़ेगा वैसे वैसे बैंक का प्रॉफिट कम होगा। वापस सुन लो ध्यान से, क्लियरली देख लो क्या है, क्लियरली देख लो कि भैया बैंक के पास हजार रुपए हुए डिपॉजिट, उन हजार में से आठ सौ रुपए बैंक ने चढ़ाए लोन पर, दो सौ रुपए का क्या कर दिया, एलआरआर के कॉन्सेप्ट में करके उसको फ्री कर दिया। अब समझना, यहां पर जो आठ सौ रुपए बैंक ने एज अ प्रॉफिट रखे हैं इसको वो लोन पर चढ़ाएगी। ठीक है, तो जितना ज्यादा वो लोन पर चढ़ाएगी उतना ज्यादा उसको प्रॉफिट मिलेगा। Means profit is directly proportional to loan से yes और no? Profit is directly proportional to loan. It what it means? It do mean तू कहां से आ रहे?
हाँ, it do mean that profit is indirectly proportional to LRR। तो यहां पर एक जो फॉर्मूला बना है वो फॉर्मूला बताता है कि बैंक कितना पैसा कमा पाएगी, बैंक अपने पैसे को कितना बढ़ा पाएगी, उसको हम बोलते हैं money multiplier. क्या बोलते हैं? Money multiplier बोलते हैं। Money multiplier का मतलब हाउ मेनी टाइम्स बैंक अपने पैसे को बूस्ट कर पाएगी, क्योंकि देखो जितना ज्यादा वो लोन देगी उतना ज्यादा बूस्ट करेगी, जितना ज्यादा वो लोन लेगी उतना ज्यादा बूस्ट करेगी। तो यहां पर हम money multiplier का फॉर्मूला बोलते हैं वन अपॉन एलआरआर। क्या फॉर्मूला देते हैं बेटा? One upon LRR. LRR का मतलब होता है legal reserve ratio. For example अगर अपन इस क्वेश्चन के बारे में बात करें जो अपन ने अभी अभी यहां पर देखा है, तो वो क्वेश्चन क्या कहता है? वो क्वेश्चन कहता है कि जो बैंक है उसने बीस प्रतिशत पैसा एलआरआर में रखा है। बोलिए हाँ, बीस प्रतिशत पैसा एलआरआर में रखा है। एवरीवन से नो। बैंक ने ट्वेंटी परसेंट पैसा एलआरआर में रखा है, तो उसका मनी क्रिएशन कितना है, उसका money multiplier कितना है? Money multiplier मतलब कितनी बार वो अपने पैसे से पैसा कमा सकती है, अपने पैसे को कितनी बार मल्टीप्लाई कर सकती है। तो money multiplier का फॉर्मूला क्या हो गया? One upon LRR, one upon twenty percent, percent हटाओगे तो ऊपर आ जाएगा सौ, तो सौ बटा बीस is equal to five times. क्या हुआ? फाइव टाइम्स। यानी अगर बीस प्रतिशत पैसा बैंक एलआरआर के फॉर्मेट में रखता है तो वो अपने पैसे को पांच गुना बढ़ा सकता है। क्यों? क्योंकि उसने अस्सी परसेंट पैसा यहां पर दिया है। ये एक स्टैंडर्डाइज फॉर्मूला है जिस फॉर्मूले को आपको याद रखना है। सबको क्लियर हो गया? तो बोल रहे हैं हाँ, सबको क्लियर हो गया? ठीक है, क्लियर हो गया, क्लियर हो गया सबको? Everyone, I want everyone to answer over. क्या बात है, ठीक है। इसके अलावा और समझो, इसके अलावा ये तो एक छोटा सा एग्जांपल हुआ, इसके अलावा इस एग्जांपल में थोड़ा सा बदलाव करते हैं। बदलाव क्या किया, इसको थोड़ा सा चेंज करते हैं, इसको थोड़ा सा चेंज करते हैं। मान के चलो कि बैंक जो है उसने पांच सौ रुपया, पांच सौ रुपया रख ले, पांच सौ रुपया रख ले, पांच सौ रुपया लोन पे रखा और पांच सौ रुपए ही एलआरआर के फॉर्मेट में रखा। अगर हम पांच सौ रुपए बोलते तो भाई करीब पचास परसेंट पैसा वो एलआरआर के फॉर्मेट में रखती है। तो बैंक जितना ज्यादा एलआरआर रखेगी उतनी कम बैंक की कमाई होगी। सही बात है कि नहीं है? बैंक जितना ज्यादा एलआरआर रखेगी उतनी कम बैंक की कमाई होगी। तो यहां पर अगर हम माने कि पचास परसेंट उसने एलआरआर रखा, तो if we apply our formula कि कितना गुना पैसा बैंक बना पाएगा, तो उसका फॉर्मूला क्या हुआ? वन अपॉन एलआरआर, यानी कि one upon fifty percent, percent हटा ऊपर आ गया सौ, तो hundred upon fifty that is equal to Two times. Bank अपने पैसे को, इस हजार रुपए को कितना कर सकती है? दुगना ही कर सकती है, दुगने से ज्यादा नहीं कर सकती। क्लियर हो गया? हाँ बेटा क्लियर हो गया, बिल्कुल बिल्कुल क्लियर हो गया, क्लियर हो गया। हाँ, एलआरआर हमेशा परसेंटेज में ही रहता है। And the amount of LRR जो बैंक को रखना पड़ता है, एमसीक्यू क्वेश्चन है, ध्यान रखना, द अमाउंट ऑफ एलआरआर जो कि रखना पड़ता है, LRR is decided by RBI, Reserve Bank of India. यहां आरबीआई जो है वो एलआरआर यानी पकड़ लो सीआरआर और एसएलआर, इन दोनों को डिसाइड करने का काम कौन करता है? इन दोनों को डिसाइड करने का काम तुम्हारी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया करती है, यानी कि आरबीआई करती है। लिख लेना सारे के सारे। क्लियर हो गया? समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा? बोलिए हाँ, समझ में आ रहा है। Class 11th full course of commerce on YouTube, class 11th full course of commerce on YouTube would be uploaded in my new channel with the name of Commerce Champions. Clear? तो ये पूरा प्रोसीजर मैंने एक ही झटके में समझा दिया, क्योंकि बेटा एक बात बताओ, अगर सब कुछ एमसीक्यू आने वाला है तो हमारी तैयारी एमसीक्यू होनी चाहिए नहीं होनी चाहिए? अगर सब कुछ ही एमसीक्यू आने वाला है तो हमारी तैयारी एमसीक्यू होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए? अरे बोलना, अगर सब कुछ एमसीक्यू आएगा तो तैयारी भी तो तेरी एमसीक्यू ही होगी, है कि नहीं है? अब तैयारी एमसीक्यू होगी तो करो, ठीक है? क्लियर? चलो समझ में आ गया। चलिए, हाँ हाँ, ये प्रीमियम जिस भी बालक को बालिका को 2 अगस्त से लॉन्च होने वाले मेरे नए कोर्स के अंदर एनरोल होना है, बेटा क्लास के एंड तक रुकिए, आप लोगों को उस कोर्स के अंदर कंप्लीटली एनरोल किया जाएगा, चमकते धमकते, ठीक है, क्लियर कट एनरोल किया जाएगा। और इसके साथ साथ एक चीज और बता दूं, ध्यान से और सुन लो, इस कक्षा के जस्ट बाद जो हमने यहां पर पूरा पढ़ा है उस पूरे को हम क्वेश्चनों के थ्रू सॉल्व करने वाले हैं, उस पूरे के एमसीक्यू करने वाले हैं, and that too ranking wise, हर चीज की रैंकिंग निकालेंगे, हर चीज में सारी चीज करेंगे। वो सब कब होगा? वो सब होगा कल की क्लास के अंदर, तो उसमें बताऊंगा कैसे होगा, कहां एनरोल करना है, बिल्कुल फ्री होगा वो, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, आगे हम बात करते हैं, अब हमने बेटा जी की तो बात कर ली है, तो अब हम बात कर रहे हैं किसकी? पिताजी की। अब हम किसकी बात कर रहे हैं? अब हम बात कर रहे हैं पिताजी की, ठीक है। पिताजी कौन है? आरबीआई। कौन है जनाब? RBI, Reserve Bank of India. Reserve Bank of India कौन है? Reserve Bank of India is the central bank of India.
हर फाइनेंशियली डेवलप्ड कंट्री, जितनी भी कंट्री जो कि फाइनेंशियली पैसे के मामले में कंप्लीटली डेवलप्ड है, उस हर एक कंट्री के पास अपना खुद का कमर्शियल बैंक होता है। सुन लो इस बात को, हर एक वो फाइनेंशियली डेवलप्ड कंट्री जो कि चल रही है उसके पास खुद का कमर्शियल सेंट्रल बैंक होता है। तो हमारी जो कंट्री है उसका जो सेंट्रल बैंक है, नहीं नहीं रिजल्ट नहीं आया, उसका नाम है आरबीआई, जो कि 1 अप्रैल 1935 से हमारा सेंट्रल बैंक बना हुआ है, जो कि आरबीआई एक्ट 1934 के तहत हमारा सेंट्रल बैंक बन गया था। क्लियर हो गया सबको? हाँ जी, क्लियर हो गया क्या? Everyone, I want everyone to answer, come on guys, faster faster, जल्दी बोलो। शाबाश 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 शाबाश, हाँ शाबाश। चलो आगे बढ़े। ओके, अब समझो आरबीआई का कार्य। आरबीआई का कार्य क्या होता है? आरबीआई के होते हैं बहुत सारे काम, ठीक है। आरबीआई के होते हैं बहुत सारे काम, जिनमें से एक काम होता है नोट छापना। जिनमें से एक कार्य क्या होता है? एक कार्य होता है नोट छापना, जिसको हम आरबीआई का मेन कार्य कहते हैं, जिसको हम आरबीआई का मेन कार्य कहते हैं कि आरबीआई का बेसिक कार्य होता है printing of currency. Printing of currency. दुनिया में भारत का जो नोट है, पूरी दुनिया की बात कर रहा हूं, वो सिर्फ एक ही ऑर्गेनाइजेशन छाप सकती है, उसका नाम है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। हमारी सरकार भी नोट नहीं छाप सकती। नोट छापने की सोल अथॉरिटी जो है वो कंप्लीटली आरबीआई के पास ही होती है। Only RBI has the power to print note. ठीक है, अब समझना, अब क्योंकि यहां पर आरबीआई के पास नोट छापने की अथॉरिटी है, इससे बहुत सारे फायदे होते हैं। फायदा नंबर एक, सेम नोट। ये सबसे बड़ा फायदा। पता चले साला सा, सारी बैंक के नोट छाप रही है, किसी ने सलमान खान की फोटो लगा दी, किसी ने शाहरुख खान की लगा दी, किसी ने महात्मा गांधी जी की लगा दी, किसी ने नरेंद्र मोदी जी की लगा दी, किसी ने किसी और की लगा दी। ठीक है, सबसे पहला फायदा है कि सेम नोट होते हैं, यानी कि हम बोले तो यूनिफॉर्मिटी होती है। क्या होती है? यूनिफॉर्मिटी होती है। यूनिफॉर्मिटी होने का मतलब है सारे नोट एक जैसे लगते हैं। आप कोई सा भी नोट उठा लो, 2000 का कोई सा भी नोट उठा लो, सारे नोट कैसे लगेंगे? एक जैसे। 500 का कोई सा भी नोट उठा लो, 500 के सारे नोट कैसे लगेंगे? एग्जैक्टली सेम लगेंगे, एक जैसे लगेंगे। सबको समझ में आ रहा है? अरे सबको समझ में आ रहा है तो बोलिए हाँ। तो जितनी भी यहां पर करेंसी प्रिंट ऑन होती है वो सारी की सारी सेम होती है, यानी कि वो सारी की सारी यूनिफॉर्म होती है। और क्योंकि आरबीआई छाप रहा है तो आरबीआई का कंट्रोल रहेगा कि नहीं रहेगा बोलिए?
आरबीआई का कंट्रोल रहेगा कि नहीं रहेगा? रहेगा कि नहीं रहेगा? जैसे फॉर एग्जांपल मान लो हम बैठ गए मेले में, मेले में होता ना भाई साहब, मेले में बैठ गए या अपने घर का ही कोई छोटा मोटा फंक्शन चल रहा है, ठीक है। अब हम बचपन में क्या करते थे, हम बड़े शौकीन आदमी, वो बचपन में जैसे घर में ही फंक्शन चल रहा भाई साहब आइसक्रीम की स्टॉल लगे, तगड़ा अलग सी फीलिंग आती थी, है ना। तो मान लो अपन आइसक्रीम की स्टॉल पे पिताजी खड़े, माताजी खड़ी, अब समझना, अब क्योंकि आइसक्रीम देने के लिए सिर्फ एक व्यक्ति खड़ा है तो क्या वो पूरा का पूरा कंट्रोल रखेगा? किसको आइसक्रीम देनी है, कितनी आइसक्रीम देनी है, कब नहीं देनी है, क्यों नहीं देनी है, ज्यादा देनी है, कम देनी है, एक प्लेट देनी है, दो प्लेट देनी है, दस बारी देनी है या नहीं देनी है, ये पूरा का पूरा कंट्रोल वो रख सकता है कि नहीं रख सकता है? तो हम पहुंच गए, मम्मी आइसक्रीम, मम्मी ने औलाद समझ के, अच्छा समझ के एक बारी आइसक्रीम थोड़ी सी इतनी सी डाल दी, अपन खा खुआ के आ गए, पांच मिनट वापस आ गए, मम्मी आइसक्रीम। क्या होगा? अब यहां पर मम्मी के पास ये अथॉरिटी है कि वो चाहे तो आइसक्रीम दे, चाहे आइसक्रीम ना दे। तो यहां पर जब आरबीआई सोल अथॉरिटी है नोट छापने की, तो वो नोट के ऊपर और उसके सर्कुलेशन के ऊपर पूरा का पूरा कंट्रोल रख सकती है। अच्छा एक बात बताओ, आरबीआई का प्रेजेंट गवर्नर कौन है? आरबीआई का प्रेजेंट गवर्नर कौन है? जल्दी बोलिए, आरबीआई का प्रेजेंट गवर्नर कौन है? Everyone, I want answer from everyone. बहुत बढ़िया, देखे कौन सबसे पहले उत्तर देता है। बिल्कुल सही जवाब, बिल्कुल सही जवाब, बहुत बढ़िया। तो आरबीआई का जो प्रेजेंट गवर्नर है वो है शक्तिकांता दास। मैं शॉर्ट फॉर्म लिख रहा हूं, शक्तिकांता दास, जो कि आरबीआई के प्रेजेंट गवर्नर बने हैं 12 दिसंबर 2018 के बाद, ठीक है। With effect from WEF, with effect from twelfth December 2018। Clear हो गया? हाँ भाई क्लियर हो गया एवरीवन, क्लियर हो गया क्या? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, क्लियर हो रहा है सबको? शाबाश शाबाश। एक रुपये में चालीस चढ़ी <laughs> क्या कर रहा है, चलो बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, ठीक है। अब आगे समझो, यहां पर यह तो हमने बात कर ली कि आरबीआई नोट छापती है, पर एक बात बताओ, क्या भारत के सारी की सारी करेंसी आरबीआई ही छापती है? क्या कोई एक ऐसी करेंसी है जो कि आरबीआई नहीं छापती है? तो बेटा जी यहां पर आरबीआई का काम होता है नोट प्रिंटिंग करने का। इसके अलावा जो कॉइन्स की प्रिंटिंग होती है, इसके अलावा जो नोट की जगह कॉइन सिक्के छपते हैं या वन रुपी नोट छपता है, जो कि आजकल नहीं छपते, वो सब आरबीआई नहीं छापता। आरबीआई बड़ा आदमी, आरबीआई बड़ा, मैं छोटे छोटे काम नहीं करता। आरबीआई क्या बड़ा, अरे मैं छोटे छोटे काम नहीं करता, अपना काम बहुत बड़ा है। तो कॉइन और एक रुपया का नोट आरबीआई नहीं छापता, इसको छापने का काम है ministry ऑफ फाइनेंस का। इसको छापने का काम किसका है? Ministry of finance. Ministry of finance जो है वो यहां पर नोट छापने का कार्य करता है। अब मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस क्या है? एक तरीके से हम बोल सकते हैं गवर्नमेंट है, यानी सरकार है। अब देखो एमसीक्यू का एक बहुत बड़ा रूल, जो बच्चे मुझे बहुत पहले से फॉलो कर रहे हैं वो तो सब जानते हैं, जो नए नए पहली बार क्लास को देख रहे हैं उन लोगों को मैं समझा दूं, उन लोगों को मैं समझा दूं क्या कि एमसीक्यू के अंदर सही उत्तर वो नहीं होता जो कि सही है। अरे एमसीक्यू के अंदर सही उत्तर वो नहीं होता जो कि सही है, सही उत्तर वो होता है जो कि सबसे ज्यादा सही है। ठीक है, तो अगर आपको क्वेश्चन में मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस मिल जाए तो आपको किसी को ऊपर नहीं जाना, पर अगर मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ऑप्शन दिखे ही ना, क्वेश्चन आ गया भाई साहब नोट कौन, ओ कॉइन कौन प्रिंट करता है या कॉइन कौन मोल्ड करता है, तो यहां पर अगर आपको ऑप्शन में मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस मिल जाता तो बहुत अच्छी बात है। पर अगर मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस नहीं मिलता, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस नहीं मिलता तो इसके बाद जो सेकंड अल्टरनेटिव हमें पोस्ट करना है वो है सरकार यानी कि गवर्नमेंट। वो कौन है? सरकार यानी कि हमारी गवर्नमेंट। ठीक है, तो इसके बाद जो है हमारी जो सरकार है वो यहां पर नोट छापने का कार्य करती है। ठीक है, अच्छा एक चीज और बताओ, आरबीआई का पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव बैंक कौन सा है? आरबीआई का पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव बैंक कौन सा है? एक नंबर का एमसीक्यू आगे चला, देखे कौन कौन समझदार है। मैं क्या बोला, एमसीक्यू अगर तुम्हारे money and banking, government budget, balance of payment, foreign exchange के हैं तो ये समझ जाना कि खेल बड़ा खतरनाक है, खेल बड़ा खतरनाक है। ये प्रीमियम बैच मैंने मजे में थोड़े लॉन्च किया है, मजे में थोड़े लॉन्च किया है। ये हमें पता है कि इसकी क्या आवश्यकता है, वो आवश्यकता देखकर ही इस बैच को हमने बेसिकली लॉन्च किया। हाँ जी, तो जल्दी बताएं बेसिकली कौन है, क्या पूछा था मैं, सवाल क्या था? बहुत बढ़िया, आरबीआई का रिप्रेजेंटेटिव बैंक कौन सा है? तो आरबीआई का पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव बैंक है एसबीआई। कैसे पता लगा? बड़ा सिंपल सा जवाब है, हर सवाल का जवाब होता है और हर जवाब की वजह होती है। आपने देखा होगा कि हमारी जो गवर्नमेंट है उसको जब भी पैसे की आवश्यकता पड़ती है, चाहे प्रधानमंत्री फंड ले लो या मतलब पीएम केयर फंड ले लो या कोई कोविड रिलीफ फंड ले लो या किसी भी और प्रकार का फंड ले लो, तो हमारी गवर्नमेंट कभी भी आरबीआई का अकाउंट नंबर नहीं देती है, वो हमेशा एसबीआई का अकाउंट नंबर देती है। इसकी दो वजह, पहला, आरबीआई हर किसी के पास नहीं है, आरबीआई की अप्रोच हर किसी के पास नहीं है, हर बंदा आरबीआई में पैसे जमा नहीं करा सकता। दूसरी चीज क्या है कि एसबीआई गांव-गांव तक खुला हुआ है, एसबीआई गांव-गांव तक खुला हुआ है, तो इसकी जो पहुंच है वो बहुत अच्छी है। अच्छा, एसबीआई जो है उसका पुराना नाम बताइए, एसबीआई जो है उसका पुराना नाम बताइए, फॉर्मर नेम ऑफ एसबीआई। हाँ जी, फॉर्मर नेम ऑफ एसबीआई, जल्दी।
जल्दी बोलो, what is the basic former name of SBI? SBI का फॉर्मर नेम क्या है? एसबीआई का पुराना नाम क्या है? Everyone, I want everyone to answer. शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया। सर प्लस और प्रीमियम सेम है? बिल्कुल बेटा कृतिका, बिल्कुल बिल्कुल एग्जैक्ट सेम है, ठीक है जी। तो बहुत बढ़िया, इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया क्या है? Imperial Bank of India is the basic name of your SBI. SBI का फॉर्मर नेम क्या था? इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया था। क्लियर? क्लियर है? ठीक है, शाबाश, बहुत बढ़िया, चलो बहुत बढ़िया, ठीक है, क्लियर हो गया। आगे समझो, एसबीआई 1 जुलाई 1955 को इनकॉर्पोरेट किया गया था। कब किया गया था? 1 जुलाई 1955 को इसको एसबीआई का नाम दिया गया था। क्लियर हो गया सबको? आसान है, इजी है, चलो आगे बढ़े, बहुत बढ़िया। अब आगे समझो क्या हो गया, हमारे एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन ज्वाइन कर लो। क्यों बेटा, मैं यहाँ अच्छा नहीं लग रहा तेरे को? बुराई लग रही है <laughs> बुराई लग रही है तेरे को। चलो आगे बढ़े, क्लियर हो गया, चलो ग्रेट ग्रेट ग्रेट, बहुत बढ़िया। आगे समझो, चल भाई तेरे को क्या हो गया, इधर आ। हाँ जी, अब इसके बाद बात करते हैं कि हमारा जो सेंट्रल बैंक है, जो पिताजी ऑफ ऑल द बैंक है, उसका कार्य क्या है। बाप रे, इतना डीप क्वेश्चन, तो बेटा ऐसे ही क्वेश्चन आएंगे। एक चीज ध्यान रखना, तुम्हारे जो क्वेश्चन आएंगे ना वो इसी प्रकार से आएंगे। कोई ऐसा समझदार तो नहीं है जिसको ऐसा लग रहा है अरे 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 एमसीक्यू, अरे अरे एमसीक्यू मजेदार शानदार तीसरा पड़ेगा, मजा आ जाएंगे। ऐसी बेवकूफी में तो कोई नहीं ना बेटा। 12वीं क्लास में टू प्लस टू फोर वाले एमसीक्यू नहीं आते। 40 नंबर का पेपर है, 90 मिनट तक चलेगा। इसका मतलब हर एमसीक्यू को करने के लिए ऑन एन एवरेज दो सवा दो मिनट चाहिए। हर एमसीक्यू को करने के लिए दो सवा दो मिनट चाहिए। और अब की बार तुम्हारा पिछली बार की तरह 15 मिनट रीडिंग टाइम तो मिलेगा नहीं, ठीक है। तो यानी कि पकड़ के चलो कि एमसीक्यू बड़े भारी आएंगे, सिंपल तो आएंगे नहीं। तो भारी एमसीक्यू के लिए थोड़ा सा पुरानी हिस्ट्री ज्योग्राफी तुम्हें सारी की सारी निकालनी पड़ेगी। क्लियर हो गया? हाँ जी, क्लियर हो गया सबको? चलो बहुत बढ़िया, आगे बढ़े। ओके, कोई बात नहीं। तो यहां पर कौन कौन से फंक्शन होते हैं हमारे सेंट्रल बैंक के, यानी कि तुम्हारा जो आरबीआई तो पिताजी ऑफ ऑल द बैंक है, वो क्या कार्य करता है, अपन ने उसका एक कार्य तो देख लिया, Currency अथॉरिटी, नोट छापने का। तो आरबीआई जो है वो सोल अथॉरिटी है नोट छापने के लिए। क्या है? आरबीआई जो है वो सोल अथॉरिटी होती है नोट छापने के लिए। पूरे भारत के अंदर आरबीआई के अलावा कोई भी नोट नहीं छाप सकता है। भारत छोड़ो पूरी दुनिया में कोई भी इंडियन Currency नहीं छाप सकता है। इसका फायदा क्या है? एक ही प्रकार के नोट चलेंगे, पूरा कंट्रोल रहेगा और पब्लिक का फेथ रहता है। क्या रहता है? पब्लिक का फेथ रहता है। आगे समझो, अगला जो आरबीआई का फंक्शन है वो है बैंकर टू द गवर्नमेंट। यानी कि आपका जो आरबीआई है, जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है, वो सरकार के लिए भी बैंक है।
वो सरकार के लिए भी बैंक है। आप जैसे अपना पैसा उठा के पीएनबी में जमा करा गए, एसबीआई में जमा करा गए, बैंक ऑफ इंडिया में जमा करा गए, उसी प्रकार से जो सरकार का मोटा मोटा पैसा होता है ना, जो टैक्स से इनकम जनरेट होती है, जो जीएसटी से इनकम जनरेट होती है, जो रेलवे से इनकम जनरेट होती है, पैसा कहां रखा जाता है? ये पैसा गवर्नमेंट के खाते में रखा जाता है। और वो खाता कहां पर अवेलेबल है? आरबीआई में, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया में, जो पिछले साल तक जम्मू कश्मीर में काउंट नहीं होता था, पर अब जम्मू कश्मीर भी आपके बैंकर्स बैंक के अंदर काउंट किया जाता है। क्लियर हो गया? सबको समझ में आ रहा है तो बोलिए हाँ। सबको समझ में आ रहा है तो बोलिए हाँ। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। एक सेकंड रुको, सीबीएसई कक्षा बारहवीं रिजल्ट अभी तो नहीं आ रहा, डिजी लॉकर में आएगा। ठीक है, चलो बहुत बढ़िया, क्लियर हो गया। कौन नोट प्रिंट? अच्छा एक चीज और ध्यान रखना, अपन ने अभी क्या बोला कि कॉइन्स जो हैं और एक रुपये का नोट जो है वो आरबीआई प्रिंट नहीं करता है, उसको प्रिंट करने का काम होता है मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस का। किसका होता है? मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस का। पर आज की तारीख में कॉइन्स की प्रिंटिंग बंद कर दी गई है, एक रुपये के नोट की प्रिंटिंग बंद कर दी गई है, यानी कि ये सारा का सारा कार्य अब हटा दिया गया है, क्योंकि ऐसा माना जाता है कि अब इतने छोटे डोमिनेशन की करेंसी की कोई भी आवश्यकता भारत में देखने को नहीं मिल रही है, जितना है उसी से कार्य हो जाएगा। सर कौन सी बुक परचेज करूं? बेटा मेरे पास होते हुए तू पूछेगा कौन सी परचेज करूं तो मैं कैसे ही बताऊं। ठीक है जी, छोटा पैकेट बड़ा धमाका, अवेलेबल ऑन अमेजॉन। चलिए आगे बात करें, आगे समझो। इसके अलावा अगला कार्य देखो, आरबीआई जो है वो बैंकर्स बैंक है और सुपरवाइजर है। हमारे लिए जो बैंक है, बैंकों का पिताजी कौन है? बैंकों का पिताजी है आरबीआई। ये हो गई पब्लिक, यानी कि हम सीधे साधे मानुस। ये हो गई तुम्हारी कमर्शियल बैंक। देखना, सुन के देखो, देख के कैसे मजे आएंगे। कमर्शियल बैंक, अब समझना मेरी बात को बहुत क्लियरली समझेंगे सारे के सारे, मजे आएंगे समझते समय। पब्लिक ने पैसा जमा कराया, मनी डिपॉजिट कराई, कमर्शियल बैंक ने उस पैसे को दो जगह रखा, एक तो चढ़ा दिया लोन पर, एक चढ़ा दिया खुद के पास एटीएम के लिए, और बेसिकली एक पैसा कहां जमा करा दिया आरबीआई में एज अ डिपॉजिट से सुनो। तो यहां पर अगर आप ये रिलेशन देखेंगे तो पब्लिक और कमर्शियल बैंक का रिलेशन क्या है? मेरे पास जो एक्स्ट्रा मनी होता है, ये क्या है? मेरा एक्स्ट्रा मनी है। उस एक्स्ट्रा मनी को मैं कमर्शियल बैंक में जमा करा देता हूं। उस एक्स्ट्रा मनी को मैं क्या करता हूं? कमर्शियल बैंक में जमा करा देता हूं, ताकि मुझे क्या मिलेगा? अच्छी रेट का इंटरेस्ट मिलेगा।
अच्छी रेट का इंटरेस्ट मिलेगा, बोलो सारे के सारे। जब मैं पैसा जमा कराऊंगा तो मुझे अच्छी रेट का इंटरेस्ट मिलेगा। अब क्योंकि मुझे अच्छी रेट का इंटरेस्ट मिलेगा, चार प्रतिशत है बस, मैंने अपना एक्स्ट्रा पैसा यहां जमा करा दिया। Same goes with commercial bank. हमारा जो कमर्शियल बैंक है वो भी अपना एक्स्ट्रा पैसा कहां जमा कराता है? आरबीआई में जमा कराता है। तो जो रिलेशन हमारा कमर्शियल बैंक से है वो सेम रिलेशन कमर्शियल बैंक का आरबीआई के साथ है। तो अगर ये पैसा जमा कराएगा, जैसे हमें ब्याज मिलता है वैसे इसको भी ब्याज मिलेगा, जैसे हमें ब्याज मिलता है वैसे इसको भी ब्याज मिलेगा। हमारे ब्याज को हम बोलते हैं इंटरेस्ट रेट, इसके ब्याज को बोला जाता है Reverse Repo Rate. क्या बोला जाता है? Reverse Repo Rate. क्या बोला जाता है? Reverse Repo Rate. अब repo rate, reverse repo rate क्या होती है आप समझ गए हो। Reverse Repo Rate का मतलब जब कमर्शियल बैंक अपना एक्स्ट्रा पैसा आरबीआई में डिपॉजिट कराता है, जिसको हम बोलते हैं सीआरआर, कैश रिजर्व रेशो, तो जो सीआरआर यहां पर डिपॉजिट हुआ उसके बदले में जो ब्याज मिलेगा उसको क्या बोला जाता है? Reverse Repo Rate. क्या बोला जाता है? Reverse Repo Rate. अब अगर ये रिवर्स है तो नॉर्मल कौन सी है? अगर ये रिवर्स है तो जनाब नॉर्मल कौन सी है? तो नॉर्मल भी देख लो। ये वही कमर्शियल बैंक, ये वही आरबीआई। नॉर्मल कौन सी है? जब आरबीआई कमर्शियल बैंक को लोन देता है उसके बदले में जो रेट आती है उसको बोलते हैं रेपो रेट। ठीक है जी, इसको थोड़ा सा डिटेल में अपन अभी पढ़ रहे हैं। ठीक है, मैंने बस इसलिए बता दिया क्योंकि Reverse Repo Rate अपन ने पढ़ा है तो यू मस्ट नो रिवर्स ये रही तो रेपो क्या है पता होना चाहिए ना जनाब। अगर ये रिवर्स है तो नॉर्मल रेपो रेट क्या है। क्लियर हो गया सबको? क्लियर हो गया बेटा? सब्सक्रिप्शन दे देंगे, सब्र रख ले, सब्र रख ले, मुझे तेरे को मेरे से ज्यादा जल्दी है सब्सक्रिप्शन लेने की, मुझे पता है। ठीक है, एक को नहीं हजारों को है, पता है मेरे को, पर थोड़ा सा सब्र रख ले, पहले पढ़ ले उसके बाद ले लियो। अब बोले सर इतना समय नहीं है तो तू घर चला जा, घर चला जा, सीधी सी बात है। अपन सब्सक्रिप्शन ले रहे पढ़ाई का, तो अगर आप ये कक्षा पूरी नहीं देख सकते तो आप मत लीजिए, कक्षा के एंड में आइए, वहां सब्सक्रिप्शन रिलेटेड पूरी जानकारी आपको दी जाएगी। क्लियर है? क्लियर है? ये वीडियो पूरी की पूरी एमसीक्यू है, एमसीक्यू के लिए कॉन्सेप्ट का रिलेशन है, और इसके बाद जो अगली क्लास होगी उसमें हम एमसीक्यू जनरेट करेंगे। समझ में आ गया? समझ में आ गया? क्लियर है? चलो बहुत बढ़िया, आगे समझो। यहां तक क्लियर हो गया? तो बैंकों के आरबीआई के फंक्शन क्या बात करा? नोट छापने का, सरकार के लिए बैंक, और बैंकर्स बैंक और सुपरवाइजर यानी बैंकों का पिताजी। इसके बाद अगला आता है कस्टोडियन ऑफ कैश रिजर्व। पहले तो ये समझो कस्टोडियन, कस्टोडियन साला शब्द ऐसा देख के पड़ जाए, custodian of cash reserve. Custodian का मतलब क्या होता है? कस्टोडियन बेटा एक शब्द है, मुलायम सा शब्द है। मुलायम से शब्द का मतलब होता है रखना, जमाव। क्या बोलते हैं? जमाव। जमाव का मतलब होता है रखना, ठीक है। तो basically custodian of cash reserve का मतलब क्या है कि आरबीआई जो है वो कस्टोडियन रखती है। कस्टोडियन का मतलब इकट्ठा करके रखती है। किस चीज को इकट्ठा करके रखती है? एक सेकंड रुकना, ओके एक सेकंड रुको गाइस, क्या बात है, ओके। किस चीज को इकट्ठा करके रखती है? अपने कैश रिजर्व को। अपना मतलब देखो, कमर्शियल बैंक ने अपना पैसा आरबीआई में जमा कराया, क्या बोलते हैं उसको? सीआरआर, सीआरआर बोलते हैं। तो आरबीआई का ये फंक्शन है कि वो सारे कमर्शियल बैंक का थोड़ा थोड़ा सा पैसा क्या करे, अपने जेब में दबा के रखे। आरबीआई का ये फंक्शन है कि वो थोड़ा थोड़ा सा पैसा जो है वो जेब में दबा के रख, साला अंदर दबा के रख रखा है यार। क्यों? बोले दुखती नस पकड़ रखी है। क्या कर रखी है? दुखती नस पकड़ रखी है। तो आरबीआई जो है वो कमर्शियल बैंक के कैश रिजर्व का कस्टोडियन रखती है, मतलब जमा करके रखती है, ताकि जब भी उसने उंगली करे बोला सारा पैसा खा जाऊंगा तेरा, चुप रह। जब भी कमर्शियल बैंक पॉलिसी से बाहर जा बोले सारा पैसा खा जाऊंगा साला, चुप बैठ जा, तेरा पैसा मेरे पास रखा हुआ। सबको समझ में आ रहा है? सबको समझ में आ रहा है? बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। आगे समझो मुन्ना। अगला देखो, अगला आरबीआई का, अब पैसा रख रखा है तो साला कोई आवश्यकता तो होगी, पैसा रख रखा है तो कोई कार्य तो होगा। अब क्योंकि आरबीआई ने एक बड़ा हिस्सा यानी कि सीआरआर के फॉर्मेट में कमर्शियल बैंक का पैसा आरबीआई की जेब में गया हुआ है, तो आरबीआई उस पैसे को रखती भी है, साथ साथ में आरबीआई की एक जिम्मेदारी भी है। अब पिताजी की जिम्मेदारी क्या है? पिताजी की जिम्मेदारी क्या है? बेटे की तनख्वाह थोड़ी सी दबा के रखे और आवश्यकता पड़ने पर निकाल कर रखे, ठीक है। तो यहां पर आरबीआई जो है वो कमर्शियल बैंक के लिए लेंडर ऑफ लास्ट रिजॉर्ट की तरह काम करता है। किसकी तरह? लेंडर ऑफ लास्ट रिजॉर्ट की तरह। लेंडर ऑफ लास्ट रिजॉर्ट का मतलब क्या था? लेंडर मतलब देने वाला, लास्ट आखिरी, रिजॉर्ट इलाज। आरबीआई क्या है? कमर्शियल बैंक के लिए आखिरी इलाज है। भैया कमर्शियल बैंक बर्बाद हो गया, कहीं से पैसा कुछ नहीं आया, तो कमर्शियल बैंक आखिरी में जाएगा, पिताजी बर्बाद हो गया। पिताजी बोलेंगे सब्र रखो, अभी हम जिंदा हैं। तो पिताजी क्या करेंगे? पिताजी लेंडर ऑफ लास्ट रिजॉर्ट बनकर, मतलब आखिरी सहारा बनकर पैसा चुकाएंगे और बैंक को संभालेंगे। क्लियर हो गए? हाँ जी, क्लियर हो गया सबको, बहुत बढ़िया। अगला फंक्शन देखो, अगला फंक्शन है क्लियरिंग हाउस। क्लियरिंग हाउस, घर साफ करने का फंक्शन। अब ससुरा ये घर साफ करने का फंक्शन क्या है? घर साफ करने का फंक्शन क्या होता है कि आरबीआई जो है, क्योंकि पिताजी है, क्योंकि बैंक के ऊपर पूरी की पूरी निगरानी रखती है, तो आरबीआई क्या करती है, रिस्पॉन्सिबिलिटी है आरबीआई कि वो बैंकों के खातों को क्लियर कर दे। मतलब अगर बैंकों के खातों में कुछ गड़बड़ है तो उसको न्यूट्रलाइज कर दे, कुछ आखिरी फंस गया है तो उसको सुधार दे। जस्ट फॉर एग्जांपल, एक छोटा सा एग्जांपल बताते हैं। हमारे पड़ोस में एक बैंक हुआ करता था, बहुत पुरानी, सर 20 साल पुराने जाते हैं, तो वो बर्बाद हो गया। क्या हो गया? कंप्लीट बर्बाद हो गया। वो बैंक बर्बाद होने के बाद 10 साल के बाद आरबीआई के पास चला गया और आरबीआई ने उसके लिए क्लियरिंग हाउस का काम किया। क्लियरिंग हाउस का मतलब होता है कि आरबीआई ने उसके सारे के सारे खाते क्लियर कर दिए, यानी कि जितने भी लोगों की लेनदारी पड़ी हुई थी वो आरबीआई ने अपनी जेब से चुका दिया। अब आरबीआई क्यों चुका रहा है? आरबीआई फोकट थोड़ी है जो साला आरबीआई चुकाएगा। आरबीआई इसलिए चुकाएगा क्योंकि उसके पास सीआरआर पड़ा हुआ है। सबको क्लियर हो गया? हाँ मुन्ना, सबको क्लियर हो गया तो बोलो हाँ। सबको क्लियर हो गया? चलो बहुत बढ़िया। इसके बाद देखो custodian of foreign exchange reserve. मैंने अभी अभी कस्टोडियन का मतलब बताया है, अभी अभी जस्ट एक मिनट पहले मैंने आपको कस्टोडियन का मतलब बताया। कस्टोडियन का मतलब होता है जमा करके रखना। कस्टोडियन का मतलब होता है जमा करके रखना, इकट्ठा करके साला जेब में दबा के रखना, ठीक है। तो custodian of foreign exchange reserve का मतलब क्या है? आरबीआई जो है वो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व अपनी जेब में दबा के रखती है। उठना नहीं है साला, दबा के रख लो। दबा के रखने का तात्पर्य क्या है? आरबीआई के पास ये अथॉरिटी है, आरबीआई के पास भारत को छोड़कर बाकी जितनी भी करेंसी है उन सारी करेंसी का स्टॉक पड़ा हुआ है, क्योंकि जब भी आप भारत से बाहर जाओगे तो डॉलर लेकर जाओ, ठीक है, अमेरिका जाओगे डॉलर लेकर जाओगे ना, फोकट में थोड़ा जाओगे, ऐसे रुपया लेके चला गया, बोले साला गांधी जी वहां भी चलेगा। अरे गांधी जी भारत में ही चलता है, गांधी जी फिलहाल भारत में ही चलता, बाहर अभी कौन ही चले, ठीक है। तो यहां पर आरबीआई जो है वो सारे के सारे फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व यहां पर रखती है, सारे के सारी दूसरी करेंसी का स्टॉक अपनी जेब में दबाकर रखती है। क्लियर हो गया? हाँ जी क्लियर हो गया सबको? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया बेटा, बहुत शानदार, बहुत बस बढ़िया बढ़िया बढ़िया, ठीक है जी। आगे बढ़े, आगे देखो, आगे बढ़ते हैं, अगला देखते हैं controller of money supply and credit. ये बड़ा क्लासी और ये अंतिम है, यही रात अंतिम यही रात भारी, ठीक है, यही पॉइंट अंतिम साला, यही पॉइंट भारी है। Controller of money supply and credit. अपन ने एक चीज पढ़ी थी कि आरबीआई का मेन फंक्शन क्या है, बोलो बेटा आरबीआई का मेन फंक्शन क्या है? आरबीआई का मेन फंक्शन होता है करेंसी छापना, करेंसी प्रिंट करना। ये आरबीआई का जनाब मेन फंक्शन होता है, पहला सबसे प्राइम फंक्शन होता है। अब वो करेंसी प्रिंट इसलिए करती है ताकि वो कंट्रोल कर सके मनी सप्लाई को, बोलिए हाँ, कंट्रोल कर सके मनी सप्लाई को। अच्छा, मनी सप्लाई का मतलब क्या होता है? शुरू में पढ़ाया था। मनी सप्लाई का मतलब क्या होता है? मनी सप्लाई का मतलब होता है एक पर्टिकुलर पॉइंट ऑफ टाइम पर, एक पर्टिकुलर पॉइंट ऑफ टाइम पर भारत में कितना पैसा पड़ा है उसको हम बोलते हैं मनी सप्लाई। ठीक है, और मनी सप्लाई कौन सा कॉन्सेप्ट है? मनी सप्लाई स्टॉक कॉन्सेप्ट है। जब एमसीक्यू आएगा ना साला याद करेगा, बोला एक आदमी था बड़ा मस्त पढ़ा था सर, रात को साढ़े आठ से साढ़े नौ पढ़ा रहा था, साले ने सब कुछ तो यहां पर तिजोरी में खोल के रख दिया। ठीक है जी, तो कंट्रोल कर सके मनी सप्लाई को, इसलिए उसका एक फंक्शन होता है करेंसी प्रिंट करने का। और हमने एक चीज और पढ़ी है, आरबीआई एक चीज के ऊपर और हाथ रखता है, वो क्या है कि कमर्शियल बैंक कितना एलआरआर रखेगी, इसके ऊपर भी आरबीआई हाथ रखता है। बोलो, कमर्शियल बैंक कितना एलआरआर रखेगी, इसका भी हाथ रखता है आरबीआई। ठीक है, अब कमर्शियल बैंक कितना एलआरआर रखेगी, उससे सीधी कमर्शियल बैंक के लोन देने की ताकत मिटती है, उससे सीधे तो सीधे, एक सेकंड, कौन आया रे चौधरी? I am बोल ब्रो, ओ बोल ब्रो, गरजाल ब्रो, ठीक है, एक सेकंड रुको वाले को, ओके ठीक है। तो कमर्शियल बैंक लोन देने की ताकत को, कमर्शियल बैंक की लोन देने की ताकत को क्योंकि आरबीआई कंट्रोल करके रखती है, क्योंकि आरबीआई के हाथ में ये है, तो हम कह सकते हैं कि आरबीआई के इस फंक्शन के थ्रू आरबीआई कंट्रोल कर सकती है क्रेडिट इन इकोनॉमी। बोलो हाँ, क्रेडिट इन इकोनॉमी। तो आरबीआई का जो अंतिम फंक्शन है इसको हम बोलते हैं controller of money supply and credit. RBI can control money supply as well as credit in the economy. सबको समझ में आ रही है? सबको समझ में आ रही है? हाँ जी, हाँ जी, सबको समझ में आ रहा है? बोलो हाँ। क्लियर हो रहा है? क्लियर हो रहा है? क्लियर हो रहा है, बहुत बढ़िया। ठीक है, तो आरबीआई क्या है? Controller of money supply and credit की तरह यहां पर काम करता है। अब वो कंट्रोल करने के लिए दो प्रकार के इंस्ट्रूमेंट का इस्तेमाल करता है। कितने प्रकार के? दो प्रकार के इंस्ट्रूमेंट का इस्तेमाल करता है, दो प्रकार के तामझाम का इस्तेमाल करता है। वो दो प्रकार के तामझाम होते हैं, पहला होता है quantitative instruments, पहला होता है quantitative instruments और दूसरा होता है जनाब क्वालिटेटिव इंस्ट्रूमेंट। एक होता है quantitative instruments और दूसरा होता है क्वालिटेटिव इंस्ट्रूमेंट। दोनों का मतलब समझना बड़ा शानदार चीज है। क्वांटिटेटिव इंस्ट्रूमेंट का है influence the quantity, influence the quantity, क्वांटिटी का मतलब कितना पड़ा है जेब में ये बता। आरबीआई जेब के पैसे को या तो कम करेगा या बढ़ाएगा, उसको हम बोलते हैं क्वांटिटेटिव इंस्ट्रूमेंट। और जब आरबीआई पैसे को कम या बढ़ाता नहीं है, इन्फ्लुएंस किस चीज को करता है? Influence the direction only, influence the direction of money. दोनों में फर्क समझना, दोनों में फर्क क्या है? आप सौ रुपए लेके निकले, आरबीआई ने अगर इस इंस्ट्रूमेंट का इस्तेमाल किया है तो आपके पास घर पहुंचते पहुंचते एक सौ बीस हो जाएंगे या फिर आपके पास अस्सी हो जाएंगे। यह है आरबीआई का क्वांटिटेटिव इंस्ट्रूमेंट, जहां पर आरबीआई जेब में पड़े पैसे को या तो बढ़ा देती है या कम कर देती है। इसका दूसरा भाई आता है qualitative instrument. In case of qualitative instrument RBI पैसे को बढ़ाती कम करती नहीं है। मान लो सौ रुपए लेके गए थे, सत्तर साठ रुपए ले जाने थे किसके लिए? सब्जी खरीदने के लिए घर की, ठीक है, और चालीस रुपए ले जाने थे तुम्हें गर्लफ्रेंड को घुमाने के लिए, ठीक है, साठ रुपए की सब्जी खरीदी, चालीस रुपए में गर्लफ्रेंड को घुमाना था, ठीक है। आरबीआई का क्वालिटेटिव इंस्ट्रूमेंट टकाक से लगा, सब्जी में से तीस रुपया कम हो गया और गर्लफ्रेंड में से तीस रुपया बढ़ गया, यानी कि यहां पर तीस रह गया और यहां पर सत्तर रह गया। दोनों में सच्ची मत डिफरेंस समझना, यहां पर पैसा कम या ज्यादा हुआ है और यहां पर सिर्फ पैसे का साला डायरेक्शन बदला है। कितना मजा आ रहा है, है कितना? अरे गर्लफ्रेंड सत्तर भाई काट देगी रे, अबे काट देगी, क्या सोच रही है, इधर आजा, ठीक है, सब्जी में लिया, खाने में स्वाद तो आएगा, इधर देखो, ठीक है जी। तो यहां पर ये क्या है, पहले भी सौ रुपया था और अभी भी सौ रुपया है, पर in case of quantitative instrument या तो कम हो गया है या फिर बढ़ गया है। क्लियर हो गया, क्लियर हो गया। ये आए यहां पर सिंगल लौंडे आए हमारे, सर मेरी तो गर्लफ्रेंड है, तो क्या चाहता है तुम्हें? नहीं तू चाहता क्या है फिर ये बता, तेरी कमजोरी में मैं क्या कर सकता हूँ, ठीक है जी, अपनी तो है, कोई टेंशन नहीं है। हाँ जी इधर आ जाओ, आगे समझे? हाँ भाई इधर आ जाओ, इधर आ जाओ, इधर आ जाओ। अब आरबीआई कैसे इस क्वांटिटेटिव इंस्ट्रूमेंट का इस्तेमाल करती है, ध्यान से सुनना, बड़े मजे आएंगे। हम सबसे पहले क्वांटिटेटिव का बात कर रहे हैं कि कैसे कम करेगी और कैसे बढ़ाएगी। तो समझना, कम करने और बढ़ाने के लिए आरबीआई जो सबसे पहली चीज का इस्तेमाल करता है उसको हम कहते हैं बैंक रेट। क्या बोलते हैं? Bank rate. Bank rate की जो पॉलिसी होती है उसको हम डिस्काउंट रेट पॉलिसी भी बोलते हैं, लिख लेना, गड़बड़ मत करना। बैंक रेट की जो पॉलिसी होती है उसको हम डिस्काउंट रेट पॉलिसी के नाम से भी जानते हैं। ये सारे के सारे लिख लो, ठीक है। The bank rate policy is also known as discount rate policy, ठीक है। अब क्या है ये डिस्काउंट रेट पॉलिसी, ध्यान समझना, देखो बड़ा क्लासी चीज है, बड़ा मस्त चीज है, समझ के मजे आ जाएंगे। ये देखो, ये है पब्लिक, ये है पब्लिक, ठीक है जी, और ये है हमारा कमर्शियल बैंक। अब तुमने पहले कभी सोचा है कमर्शियल बैंक पैसा शुरू कैसे करता है? बैंक, आप आ गए भाई, बैंक खोल के बैठ गए, अब आपके पास ग्राहक नहीं है तो पैसे आएंगे कहां से? जब तक ग्राहक होंगे नहीं साला पैसा कहां से आएगा? तो स्टार्टिंग में जो पैसा होता है वो आपका मान लो आरबीआई दे रहा है आपको। कौन दे रहा है? आरबीआई। तो जब आरबीआई आपको पैसा देगा आप उसी पैसे को पब्लिक को दोगे इन फॉर्म ऑफ लोन से, यस और नो? जो पैसा आरबीआई आपको देगा उसी पैसे के बदले आप लोन दोगे। अब समझना, आरबीआई फोकट थोड़ी है, आरबीआई भी यहां पैसा कमाने को बैठा है, दुनिया में सब पैसा कमाने को बैठा है। तो यहां पर आरबीआई पैसे देगा तो बदले में क्या लेगा? इंटरेस्ट लेगा। क्या लेगा? इंटरेस्ट लेगा। अब समझना सारे के सारे, जब आरबीआई कमर्शियल बैंक को पैसा देता है कितने लंबे समय के लिए, जब आरबीआई कमर्शियल बैंक को पैसा लेता है, देता है for long period, long period of time का मतलब क्या हुआ? लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम का मतलब क्या हुआ साला? 12 महीने 16 महीने नहीं, 15 साल, 20 साल, 25 साल, इतने समय के लिए जब आरबीआई पैसा देता है कमर्शियल बैंक को, तो उस पे बदले जब वो ब्याज लेता है, उस ब्याज को बोला जाता है बैंक रेट। क्या बोला जाता है? Bank rate. अभी अपन ने एक छोटी सी चीज और पढ़ी थी, अगर ये सेम प्रोसीजर हो रहा है, एग्जैक्टली सेम प्रोसीजर हो रहा है, ये पैसा यहां से गया और यहां बदले में इंटरेस्ट आया, सेम प्रोसीजर हो रहा है, बस फर्क ये है कि ये शॉर्ट टर्म के लिए दिया जा रहा है, ठीक है, कुछ डेफिसिट हो गया, फलाना टर्म हो गया, दो बैलेंस मैच करने के लिए दिया जा रहा है, एक दिन, दो दिन, चार दिन, दस दिन, बीस दिन, पचास दिन, महीना, दो महीना, तो उसके लिए जो इंटरेस्ट आता है उसको हम बोलते हैं रेपो रेट। अपन ने पीछे ही पढ़ लिया था, ठीक है। So what is the basic difference between bank rate and repo rate? Bank rate लंबे लोन पे दिया जाने वाला ब्याज है, जबकि repo rate short term loan पे दिया जाने वाला ब्याज है। सबको समझ में आ गया? सबको समझ में आ गया? क्लियर एवरीवन से यस नो? क्लियर है एवरीवन से यस नो? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया एवरीवन, जल्दी बोलो, बहुत बढ़िया, ठीक है जी। अब समझना, आरबीआई जो बैंक को लोन देगी, मान लो वो 10% ब्याज खा रही है, अब बैंक जब आगे लोन देगा तो कम से कम 15% तो खाएगा कि नहीं खाएगा? कम से कम 15% तो खाएगा कि नहीं खाएगा? अब अगर बैंक को लग रहा है, किसको? आरबीआई पिताजी को लग रहा है, पिताजी को लग रहा है साला बैंक बहुत ज्यादा पैसा कमा रहा है, जे बैंक ससुरा बहुत ज्यादा पैसा कमा रहा है, तो बोले क्या कर? बोले कुछ मत कर, इस रेट को बढ़ा के 20% कर दे। एग्जाम्पल बता रहा हूं, इतना फील्ड में मत आ जाना। कितना? 20% कर दे। अब अगर 20% आरबीआई ब्याज ले रहा है तो ये कम से कम साला 25 तो खाएगा, ये कम से कम 25 तो खाएगा, 5% तो कमाई करेगा बैंक। अब एक बात बताओ, 25% के ब्याज की दरों पे तुम्हें पैसा मिल रहा है तो क्या तुम लोन लोगे? 25% की ब्याज की दरों पे तुम्हें पैसा मिल रहा है तो क्या तुम लोन लोगे? तुम लोन नहीं लोगे, ठीक है। तो ये कहलाती है डिस्काउंट रेट पॉलिसी, जहां पर आरबीआई अपनी बैंक रेट में बदलाव कर देता है, जिससे तुम्हारे लोन लेने की इच्छा को वो मार देता है, जिससे वो तुम्हारे लोन लेने की इच्छा को क्या करता है बेटा? मार देता है। क्लियर हो गया सबको? तो मेरे साथ बोलो हाँ, क्लियर हो गया?
बहुत बढ़िया हो गई ना, कितनी शानदार चीज हो गई, देखो मजेदार हो गई है ना, इजी है। चलो इसके बाद दूसरी चीज देखो, दूसरा काम जो आरबीआई करता है वो होता है ओएमओ। ओएमओ का मतलब, ओएमओ का मतलब बोलो मेरे साथ, ओएमओ का मतलब होता है ओपन मार्केट ऑपरेशन। क्या होता है? Open market operation. और समझदार मेरे Munna, open market operation, open market operation. Open market operation का मतलब क्या होता है? आरबीआई इकलौता ऐसा पिताजी है जिसके पास ये अथॉरिटी है कि वो गवर्नमेंट की सिक्योरिटी को परचेज या फिर सेल कर सकती है। क्या कर सकती है? परचेज या फिर सेल कर सकती है अच्छे दामों पर। अब सरकार की सिक्योरिटी को खरीदेगी बेचेगी तो होगा क्या? ऐसा तो नहीं सरकार की बिल्डिंग बोला पार्लियामेंट में मोदी जी बैठे बोले बेच दो, बट ऐसा नहीं, ऐसा नहीं। सिक्योरिटी का मतलब क्या होता है कि गवर्नमेंट के शेयर को, बॉन्ड को, ट्रेजरी बिल्स को बेचना है। अब जो सरकार के ट्रेजरी बिल्स बॉन्ड्स होते हैं इनको सारे बैंक ऐसे देखते हैं जैसे कि हड्डी दिख गई हो, फटाक से बोले जैसे ही मिले पकड़ ले, बोले जैसे ही मिले पकड़ डाल। बोले क्यों? क्योंकि बैंक का जो बॉन्ड होता है, वो सॉरी गवर्नमेंट का जो बॉन्ड होता है, जो ट्रेजरी बिल होता है, उसमें बहुत अच्छा खासा ब्याज मिलता है और उस पैसे की रिकवरी की कोई टेंशन नहीं, आराम से आता, सरकार तो कहीं जानी है, ठीक है, सरकार कहीं नहीं जानी तो बहुत आराम से पैसा आता है। तो आरबीआई को जब भी ऐसा लगता है कि बाजार में पैसा कम ज्यादा हो रहा है तो वो सिक्योरिटी को खरीदती और बेचती और मामला सुधार देती है। बोला पैसा ज्यादा हो रहा है, सिक्योरिटी को बेच डाल, बेच डालेगा तो क्या होगा? सिक्योरिटी बिल चला गया कमर्शियल बैंक की जेब में और पैसा आ गया आरबीआई की जेब में। क्लियर हो रहा है? क्लियर हो रहा है? बोलिए हाँ। क्लियर हो रहा है? बोलिए हाँ। समझ में आ गया? तीसरा समझो, तीसरा जो आरबीआई के पास जो फैसिलिटी होती है वो अपन ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, वो है तुम्हारी एलआरआर, लीगल रिजर्व रिक्वायरमेंट। पूरी पढ़ चुके हो, पूरी की पूरी पढ़ चुके हो। हाँ जी, क्लियर हो गया? क्लियर हो गया? ये तो पूरा का पूरा अपन पढ़ चुके हैं ना, इसमें तो कोई दिक्कत की बात नहीं, तो मैं इसको बार बार नहीं पढ़ा रहा हूं, ठीक है। तो सीधी बात है, आरबीआई को लगा साला बैंक ज्यादा उछल रही है, बैंक ज्यादा उछल रही है, बोले इसका सीआरआर बढ़ा दे, इसका सीआरआर बढ़ा दे, इसका एलआरआर बढ़ा दे, क्योंकि अपन ने अभी पढ़ा है कि बैंकों का जो प्रॉफिट होता है वो होता है लोन से, और अगर बैंकों का जो प्रॉफिट है उसको कम करना है तो आप एलआरआर को बढ़ा दो। तो जितना ज्यादा होगा एलआरआर उतना कम होगा बैंक का प्रॉफिट, और जितना कम होगा बैंक का प्रॉफिट उतना कम बाजार में चलेगा पैसा। सबको समझ में आ गया? सबको समझ में आ गया तो बोलो हाँ। क्लियर हो गया?
हाँ बेटा प्लस वाले यहाँ क्यों आएंगे, प्लस वाले कहाँ हैं, दो दो जगह पढ़ना तुम्हें, पैसे दिए ना तुमने, ब्रह्मास्त्र 2.0 में एनरोल होना तो क्या चिंता, कहाँ भागना तुम्हें, वहाँ चुपचाप जाके पढ़ लो चुपचाप, ठीक है। थोड़े दिनों में अपन क्लास भी ऐसे रखेंगे, प्लस वाली क्लास के टाइम पे यूट्यूब रहेगा, ठीक है, तो जो प्लस में है वो यूट्यूब पे कोई नहीं आएगा, इधर आ जाओ, ठीक है। ये तो हो गया कौन सा, जब आरबीआई आपकी जेब में पैसा डाल रहा था या पैसा निकाल रहा था, अब वो गर्लफ्रेंड वाला कॉन्सेप्ट, 100 रुपया था, 60 रुपए सब्जी में और 40 रुपया जा रहा था गर्लफ्रेंड के पास। आरबीआई ने कुछ जुगाड़ किया, 30 रुपया यहां से निकाल ही दिया, यहां 30 ही रख दिया और यहां 30 रुपया बढ़ा दिया, बोले 70 रुपए गर्लफ्रेंड पे खर्च कर दे। चमक देखो चेहरे पे कैसे आई, जैसे कि साला तुम्हें ही मिल गया हो। चमक दे रहो चेहरे, चेहरे पे कैसे आए, अरे हाँ गर्लफ्रेंड पे खर्च होगा गो। अबे इधर आ जा चौधरी, हाँ इधर देख, ठीक है। तो यहां पर बैंकों के पास से ना तो पैसा कम हुआ ना पैसा बढ़ा, पर पैसा कहां जाना है उसका डायरेक्शन बदल गया। क्या बदल गया? डायरेक्शन बदल गया। तो आरबीआई का वो इंस्ट्रूमेंट जिससे डायरेक्शन ऑफ क्रेडिट बदल जाता है उसको बेटा क्या बोलते हैं? उसको हम बोलते हैं quantitative instruments. क्या बोलते हैं? Qualitative instrument, which is, which does not influence the volume of credit. भाई क्या हुआ, ऐसी भूत आ गया भाई। Which does not influence the volume of credit, which only influence the direction of credit. Clear हो गया? हाँ जी क्लियर हो गया। चलो एक मिनट रुको भाई, आगे समझो, ये तो हो गया, आगे समझो। हाँ तो अब इनमें कौन कौन से इंस्ट्रूमेंट आरबीआई इस्तेमाल करता है? पहला होता है जनाब Margin requirement. पहला क्या होता है? Margin requirement. Margin requirement का मतलब क्या होता है, समझना सीधी बात को। आप बाजार में गए, तू तो गया बाजार में लेने को लौकी, लौकी वौकी कुछ ना मिला, मिल गई चौकी। इधर देखो, मान लो 10 लाख रुपए की बिल्डिंग तुम लेकर आए। अब बिल्डिंग तो लेकर नहीं, 10 लाख रुपए की बिल्डिंग के कागजात लेकर आए। क्या मुझे चाहिए जनाब लोन? क्या चाहिए मुझे? चाहिए जनाब लोन। तो बैंक के पास जाओगे, बैंक लोन देगा पर 10 लाख का नहीं देगा। बैंक बदले में आपको लोन कितने का देगा? 8 लाख का देगा। बैंक सिक्योरिटी पर्पस के लिए 2 लाख रुपए कम का लोन देता है। कितना? अप्रोक्सीमेटली मान लो 2 लाख रुपए कम का दे रहा है। इसको हम कहते हैं बैंक का मार्जिन। मार्जिन का मतलब क्या है? साला कल को तू भाग गया, तेरी बिल्डिंग बेच दी 10 लाख रुपए हो, 8 लाख रुपए रिकवर नहीं हुए तो क्या होगा? तो बैंक पहले से ही ऐसा सिक्योरिटी मार्जिन दबा के रखती है, ठीक है जी। तो यहां पर मेरी बात को समझना, बैंक ने क्या करा, 2 लाख रुपए का सिक्योरिटी मार्जिन दबा के रखा है, इसको कहते हैं मार्जिन। बैंक को लगे साला एग्रीकल्चर सेक्टर में पैसा नहीं देना, तो बैंक क्या बोलेगा, एग्रीकल्चर सेक्टर के लिए अगर बिल्डिंग लेकर आ रहा है कि बोले खेती बाड़ी करनी है, तो उसको सिर्फ 4 लाख रुपए का लोन, 6 लाख रुपए का लोन दो। मतलब in case of agriculture sector margin बढ़ा दिया।
और बोले फैक्ट्री लगाने के लिए आ रहा है, है, है मेरे मुन्ने, बोले चल इसको 9 लाख रुपए का लोन दे दे। मार्जिन कितना रखा? 1 लाख। तो यानी कि सेम बिल्डिंग पे अगर आप एग्रीकल्चर के लिए लोन लेने आ रहे हो तो 6 लाख रुपया मिलेगा, और वही बिल्डिंग पे अगर आप फैक्ट्री लगाने के लिए पैसा लेने आ रहे हो तो आपको 9 लाख रुपया मिलेगा। इसमें क्या हुआ, अब फैक्ट्री के लिए ज्यादा लोन जाएंगे, एग्रीकल्चर के लिए कम लोन जाएंगे, लोन का डायरेक्शन बदल गया। सबको समझ में आ रहा है? सबको समझ में आ रहा है तो बोलिए हाँ, बहुत बढ़िया। आगे समझो, अगला आता है तुम्हारा, कहां गया रे, इधर देखो, ये रहा मॉरल सुएशन। अब भाई साहब ये क्या चीज है, आरबीआई जो होती है वो मॉरल सपोर्ट करती है। मॉरल सपोर्ट करने में अंदर से, अरे मैं खड़ा हूं तेरे पीछे, उसी तरीके से आरबीआई क्या है, आरबीआई क्या माई बाप, तो माई बाप मना कर देता है। किस बारे में मना कर देता है? साहब आप एक काम करो, एग्रीकल्चर सेक्टर में लोन मत देना। कोई पॉलिसी नहीं निकाली, कोई कुछ नहीं किया, आरबीआई ने मॉरली ये समझा दिया कि भैया आप इस फलाना सेक्टर के अंदर लोन नहीं देंगे, आप इस जिमका सेक्टर के अंदर लोन के बारे में वार्तालाप नहीं करेंगे। ये क्या हुआ? Moral suasion. It is a combination of persuasion and pressure जो कि सेंट्रल बैंक लगाता है कमर्शियल बैंक के ऊपर कि आप फलाना चंद को लोन देंगे या फिर नहीं देंगे। तो आरबीआई ने जहां प्रेशर बना रखा है वहां लोन दब गया, और जहां प्रेशर नहीं बना रखा वहां लोन निकल गया। क्लियर हो गया? सबको समझ में आ गया तो बोलिए हाँ। क्लियर? आगे समझो, लास्ट आता है सिलेक्टिव क्रेडिट कंट्रोल। लास्ट क्या आता है? Selective credit control. एक सेकंड रुको, सिलेक्टिव क्रेडिट कंट्रोल का मतलब क्या है? सिलेक्टिव क्रेडिट कंट्रोल का मतलब क्या है? आरबीआई ने साला पॉलिसी निकाल दी, आरबीआई ने पॉलिसी निकाल दी, इसको एक नाम से और बोला जाता है, एमसीक्यू में आ जाएगा, इसको बोलते हैं क्रेडिट राशनिंग। क्या बोलते हैं? Credit rationing. क्रेडिट राशनिंग का मतलब क्या होता है? क्रेडिट राशनिंग का मतलब होता है आरबीआई ने यह निकाल दिया कि जनाब इस पर्टिकुलर सेक्टर में 10 करोड़ का लोन जाएगा, अब तू 50-50 लाख के 20 दे दे, 5 करोड़ के 2 दे दे, या 10 करोड़ का 1 दे दे, वो तेरे ऊपर है, पर इस पर्टिकुलर सेक्टर में यहां पर जाएगा। यहां जब तक मान जाए ना, चुपचाप बात मान जाए तो ये वाला लगा दो, और साला हम नहीं मान रहा तो जबरदस्ती साला यहां लगाओ। बोला तू लपेटे में आ साले, तेरे को मना किया था मत दे, फिर भी तू नहीं माना तो जा चूल्हे में गिर। अब मैंने निकाल दी क्या? पॉलिसी निकाल दी। क्या निकाल दी? पॉलिसी निकाल दी। सबको क्लियर हो गया? सबको क्लियर हो गया? आगे बढ़े। देखो भाई लोगों, अब अपन बात करते हैं आप लोगों की क्लासेस के बारे में, ठीक है जी। एक सेकंड सब्र रखेंगे, कहाँ है भाई, उठ जा चौधरी, एक सेकंड सब्र रखें, ओके।
हाँ जी, एक मिनट। तो आप लोगों के लिए जो हमने आज ये पूरा का पूरा चैप्टर कराया है, इससे रिलेटेड एमसीक्यू की क्लास मैं कल रखवा देता हूं, ठीक है जी। इससे रिलेटेड एमसीक्यू की क्लास जो है अपन कल रखवा देते हैं, जिसके अंदर अरे गवर्नमेंट बजट अभी नहीं करना, गवर्नमेंट बजट अभी नहीं करना, गवर्नमेंट बजट अभी नहीं करना, गवर्नमेंट बजट ओके। इससे रिलेटेड एमसीक्यू की क्लास आप लोगों के लिए हम कल पोस्ट ऑन करवा रहे हैं, कंप्लीट फ्री होगी, कहां होगी पूरी डिटेल आप लोगों को दे रहा हूं, ठीक है। टर्म वन जो आप लोगों का चल रहा है, term one MCQ preparation, topic बोले Money and banking. क्या? Money and banking. कितने बजे रखनी है बोलो, कितने बजे रखनी है? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। बाहर दो बजे रख लें, पांच बजे रखते हैं शाम को, शाम को पांच बजे इस क्लास की हम लोग प्रोसीडिंग करवा दें, ठीक है। इस क्लास की एक बार प्रोसीडिंग करवा देते हैं। सीबीएसई कक्षा बारहवीं, सीबीएसई Class 12, ठीक है जी। टॉपिक रखते हैं Macro Economics, ठीक है। लैंग्वेज रखते हैं हिंदी, हिंदी, हम हिंदी वासी हैं, हिंदी में ही वार्तालाप करते हैं, ठीक है। Money and banking से रिलेटेड, चल भाई सब रखो रे, ठीक है, ओके। कितने बजे रखनी है? इसको रखते हैं कल की तारीख यानी कि 28 तारीख को, टाइम रखते हैं इसका 5 पीएम। कितने बजे? पांच बजे। पांच बजे कोई क्लास नहीं है, पांच बजे एक सेकंड let me check कि हमारी पांच बजे कोई और कक्षा तो नहीं है, ठीक है जी। कंप्लीट पांच बजे इसकी क्लास हम प्रोसीड करते हैं। गेट योरसेल्फ एनरोल, बिल्कुल बेटा आप फटाफट से हमारे प्रीमियम बैच के अंदर एनरोल कर सकते हैं। कल 28 तारीख है, पौने नहीं पाँच नहीं रखेंगे अपन, इसको रखेंगे छः बजे। ओके, छः बजे अपन क्लास रखते हैं क्योंकि पाँच बजे मेरी एक कक्षा आ रही है बीच में, ठीक है जी। तो अब यहां पर सुन लो सारे के सारे, दो चीजों के बारे में प्रोसीडिंग कर रहा हूं, ध्यान से सुन लेना। Money and banking की जो क्लास है उसका मैं लिंक यहां प्रोसीड कर रहा हूं कमेंट सेक्शन के अंदर, तो सारे के सारे उस लिंक से एनरोल कर सकते हैं। कोड यूज करना है आपको गौरव जे, ठीक है। अभी लिंक प्रोसीड कर रहा हूं, ये गया तुम्हारा लिंक। सर जी, सर जी दूसरा लिंक लगा दो, ऐसा मत करो, दूसरा लिंक लगा दो, ठीक है। ये बेटा हमने लिंक लगा दिया, इस लिंक से आप लोग एनरोल करें, कोड का इस्तेमाल करना है गौरव जे। और आने वाली दो तारीख से मेरा नया बैच शुरू हो रहा है Unacademy प्लस एन आइकॉनिक के ऊपर, जिसका नाम है ब्रह्मास्त्र प्रीमियम बैच। ब्रह्मास्त्र का प्रीमियम बैच जिसके अंदर बारहवीं क्लास के हर एक व्यक्ति को पर्सनली मैं पढ़ाने वाला हूं। जी हां, पहली बार ऐसा होने जा रहा है कि मैं पहली बार तीनों के तीनों सब्जेक्ट्स अकाउंट्स, Economics और बिजनेस स्टडीज को हर एक बच्चे के साथ मिलकर यहां पर पढ़ाने वाला हूं। इस प्रीमियम बैच के अंदर हम लोग अप्रोक्सीमेटली दस हजार स्टूडेंट्स के क्राउड को जनरेट करेंगे। मेरी आठ हजार की नो डाउट आर्मी बनाएंगे। इसकी जो क्लासेस का टाइम है वो ऐसा है कि पौने पांच से पौने छह अकाउंट्स रहेगा, छह से सात Economics रहेगा, साढ़े आठ से साढ़े नौ बिजनेस स्टडीज रहेगा। यहां पर जो हम तैयारी करने वाले हैं वो सारी तैयारी आप लोगों के एमसीक्यू बेस्ड होने वाली है। जी हां, पहली बार हम लोग यहां पर जो तैयारी करेंगे वो पोल्स के थ्रू होंगे। यहां आपको लाइव क्लासेस मिलने वाली हैं, यहां आपको एमसीक्यू मिलने वाली है। ठीक है, मैं एक पीपीटी के थ्रू आप लोगों को सारी चीजें दिखा देता हूं कि बेसिकली आप लोगों को क्या-क्या फैसिलिटी यहां पर मिलने वाली है। जो फैसिलिटी आपको हमारे इस प्रीमियम बैच के अंदर मिलेगी उसकी पूरी पीपीटी हम लोग यहां पर जनरेट करके लाए हैं। तो एक बार उस पूरी पीपीटी की तरफ सारे के सारे ध्यान से देख ले। कहां गई भाई, जल्दी आ जा। ओके ठीक है, तो जो हमारा ब्रह्मास्त्र प्रीमियम बैच है उसके अंदर जो जो फैसिलिटी है उनका ब्यौरा मैंने यहां पर दिया है। इस बैच के अंदर एनरोल करने से आप मेरी नो डाउट आर्मी के अंदर आओगे। यहां पर आपको मिलती है मेरे through live classes, interactive session की आप मेरे से बात कर सकते हैं, साथ साथ में मेरे premium notes, personalise attention by me and my team, पांच सौ से ज्यादा एजुकेटर जो कि आप लोगों के डाउट सॉल्विंग के लिए हर समय अवेलेबल रहेंगे। इंटरैक्टिव पोल एबीसीडी के थ्रू आप लोग अपनी तैयारी को बेस्ट कर सकते हैं। बोर्ड एग्जाम देने से पहले आप लोग हजारों बार बोर्ड एग्जाम दे सकते हैं। ऑनलाइन लाइव एमसीक्यू टेस्ट हर हफ्ते दो दिन हर सब्जेक्ट का यहां पर होने वाला है, जिसमें एक साथ करीब दस हजार से ज्यादा बच्चे एनरोल करेंगे। ठीक है, रैंकिंग सिस्टम हम जनरेट कर रहे हैं कि हर एक बच्चे का रैंक जनरेट होगा, पहला रैंक, दूसरा रैंक, तीसरा रैंक, और ये सारी फैसिलिटी बिल्कुल रियल टाइम के अंदर होगी। यानी एक साथ एक क्वेश्चन मिलेगा, एक साथ उसका जवाब देना है और हर एक बच्चा यहां पर अपना रैंक लेकर जाएगा पूरी की पूरी क्लास के अंदर। ठीक है, एक शेड्यूल डिजाइनर है जिसके थ्रू आप अपने पूरे दिन का शेड्यूल अपने हिसाब से डिजाइन कर सकते हैं। ग्रुप स्टडी की फैसिलिटी हम प्रोवाइड कराएंगे कि आप अपने साथ जो दस हजार बच्चों का ग्रुप है उनके साथ मिलकर एक साथ पढ़ाई कर पाए। टॉपर का टाइम टेबल आपको प्रोवाइड होगा। आपके बैच का जो हर बार टॉपर निकलेगा वो टॉपर क्या कर रहा था पिछले पूरे हफ्ते उसका पूरा ब्यौरा आप सभी को मिलेगा। लाइव डाउट क्लियरिंग सेशन मेरे थ्रू और मेरी पूरी टीम के थ्रू। टॉपिक वाइज कॉन्सेप्ट Weekly MCQ test, performance tracker, ये सारी फैसिलिटी आपको मिलेगी। Extensive coverage of syllabus and revision for the complete year. जी हाँ, पूरे साल ये सारी फैसिलिटी आपको मिलेगी। एक महीना दो महीना नहीं, टर्म वन नहीं, टर्म वन, उसके बाद टर्म वन का रिवीजन का बैच, उसके बाद टर्म वन के गेस्ट पेपर का बैच, उसके बाद टर्म वन का ऑल इंडिया पैन लेवल का कंपटीशन, उसके बाद टर्म टू इंडिविजुअली उसका कॉन्सेप्ट, उसका रिवीजन, उसका कंपटीशन, उसके गेस्ट पेपर, ये सारी की सारी तैयारी इस प्रीमियम बैच के एनरोलमेंट में आपको मिलती है। इसके साथ जो आखिरी फैसिलिटी है वो है talk to Gaurav sir directly to solve your doubt via audio call. जी हाँ, ऑडियो कॉल के थ्रू आप लोग डायरेक्टली यहां पर हमसे वार्तालाप कर सकते हैं, यानी कि इन बिटवीन द क्लास आप ऑडियो कॉल कर सकते हैं। ये सारी फैसिलिटी कैसे मिलेगी? इन सारी फैसिलिटी के लिए आने वाले दो तारीख के प्रीमियम बैच में आपको एनरोल करना पड़ेगा। एनरोल करना बहुत आसान है, आप लोगों को Unacademy के एप्लीकेशन पर जाना है। जैसे ही आप Unacademy के एप्लीकेशन पर जाएंगे, Class 12 आप लोगों को सिलेक्ट करना है, सीबीएसई Class 12 का ऑप्शन आप लोगों को मिलेगा। आप जैसे ही सिलेक्ट करते हैं आप लोगों को सब्सक्रिप्शन का पोर्शन मिलेगा। वहां पर आपको Unacademy प्लस और Unacademy iconic according to your financial condition आप लोगों को लेना है फॉर ट्वेल्व मंथ्स। जैसे ही आप बारह महीने के लिए लेते हो, आप लोगों को मेरी तरफ से दो मंथ एक्स्ट्रा मिलता है। और साथ साथ में ये लेते समय आपको बताना पड़ेगा कि जनाब आप कहां से आए हैं, तो उसके लिए आपको जो कोड इस्तेमाल करना है वो है गौरव जे। जी हाँ, G A U R A V J. ये कोड नहीं है, ये Unacademy पे इस पर्टिकुलर ब्रह्मास्त्र बैच की पहचान है। ये अगर आपको इस ब्रह्मास्त्र बैच में एनरोल होना है तो कोड एक ही लगाना है, वो है Gaurav J, G A U R A V J. यही कोड जो है आप लोगों के लगेगा और इसको एनरोल करते ही आप लोग मेरी नो डाउट आर्मी में आ जाओगे। नो डाउट आर्मी इंडिया के टॉप एट थाउजेंड स्टूडेंट्स की मैं आर्मी क्रिएट कर रहा हूं, जिसके अंदर मेरे पांच सौ से ज्यादा जो फैकल्टीज है वो सभी आप लोगों को हैंड होल्डिंग सपोर्ट प्रोवाइड यहां पर कराने वाली है। क्लियर हो गया? अब बात यह आता है कि जनाब इसके अंदर कौन से सब्जेक्ट्स पढ़ाए जाएंगे, तो बेटा जी इसके अंदर वो सारे सब्जेक्ट पढ़ाए जाने वाले हैं जो कि आप लोगों के कोर्स के अंदर हैं। Accounts, eco, business, mathematics core, applied English, IP, physical, सब कुछ, ठीक है। और साथ साथ में अगर आप साइंस के हैं तो साइंस की भी सारी फैसिलिटीज यहां पर आपको देखने को मिलेगी। जब हम प्राइसिंग की बात करते हैं तो प्राइसिंग इसकी इतनी मिनिमम है जितनी सोच भी नहीं सकते, that is one thousand one hundred twenty five per month, ठीक है। और ये जो प्राइस है ये एक सब्जेक्ट की नहीं है, ये हर एक सब्जेक्ट की है। जी हाँ, जो प्राइस अप्रोक्सीमेट पड़ती है वो तेरह पांच सौ पड़ जाती है फॉर ऑल सब्जेक्ट्स, यानी छह सब्जेक्ट की मिलाकर तेरह, तो पूरे साल अप्रोक्सीमेटली दो हजार रुपए पर सब्जेक्ट पे आपको प्लस का सब्सक्रिप्शन मिल सकता है। और इस बात को ध्यान रखना कि जो लिमिट है ये मेंबर्स की लिमिट हम एट थाउजेंड के ऊपर रख रहे हैं। अगर आप फाइनेंशियली स्टेबल हैं तो आपको प्लस नहीं लेना है, आपको आइकॉनिक जाना है, क्योंकि यहां मैं दो ऐसी फैसिलिटी देता हूं जो कि कहीं और नहीं मिलेगी। वो है पर्सनल मेंटोरशिप। जी हाँ, एक ऐसा बंदा मैं आप लोगों के लिए रखवाऊंगा जो आपका पर्सनल मेंटोर बनेगा, जो आपका शेड्यूल डिजाइन करेगा आपके डेली शेड्यूल के हिसाब से। साथ साथ में आप वन ऑन वन उसके साथ डाउट क्लियरेंस कर सकते हैं। ये फैसिलिटी आपको एक्स्ट्रा मिलेगी अगर आप आइकॉनिक पे जाते हैं, ठीक है। और एक चीज और बता देता हूं बेटा, बीते कुछ दिनों के अंदर बीते कुछ दिनों के अंदर हमारी पूरी टीम को यहां पर इतने सब्सक्रिप्शन देखने को मिले हैं जिसकी कोई सीमा नहीं है। जो गौरव जी का कोड हम यहां पर बता रहे हैं, ये गौरव जी का कोड लगा के नो डाउट आर्मी के अंदर इतने स्टूडेंट्स के एनरोलमेंट आए हैं कि गिनते गिनते हम लोग थक गए हैं, ठीक है जी। दो तारीख से सेकेंड ऑफ अगस्त से क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी। दो तारीख के बाद अगर आप आते हैं तो आपको दुगनी मेहनत यहां पर करनी पड़ेगी, दुगनी मेहनत आप लोगों को यहां पर करनी पड़ेगी। तो इसलिए एनरोलमेंट आज कराओगे सबसे बेहतर है, कल कराओगे कोई बात नहीं, परसों कराओगे धीरे धीरे लेट होता जाएगा। क्योंकि यहां पर जब मैं कहता हूं ना कि आपको ये सारी फैसिलिटी मिलती है, ये सारी फैसिलिटी देखनी तो पड़ेगी कहां कहां मिल रही है, ये सारी फैसिलिटी देखनी तो पड़ेगी कहां कहां मिल रही है। इसलिए आपको चार पांच छह दिन चाहिए, क्योंकि मैं चाहता हूं कि जब दो तारीख से मेरी क्लास शुरू होगी तो दो तारीख से आप लोग ये ना सोचो कि सर ये कहां मिलेगा, सर ये कहां मिलेगा, ये कैसे देखना है, सर ऑडियो कॉल कैसे होता है, कवरेज कहां है, एमसीक्यू दस हजार बच्चे कहां हैं, ठीक है। ये फैसिलिटी आपको कहां मिल रही है, ये आप लोग अभी अगले दस दिनों के अंदर आराम से पांच दिनों के अंदर जाके पेल के ले लो, ठीक है, ताकि जब दो तारीख से आप लोगों की क्लासेस स्टार्ट हो, रेगुलर क्लासेस चलेगी, हफ्ते छह दिन चलेगी, जितने सब्जेक्ट है हर सब्जेक्ट की एक घंटे की क्लास अवेलेबल है। बचपन में जाते थे ना, ग्यारहवीं क्लास में बस्ता टांग के निकलते थे, बोले जा रहे हैं साहब कोचिंग, तीन सब्जेक्ट पढ़ने जा रहे हैं तो तीन घंटे की क्लास होगी। यहाँ सारे सब्जेक्ट हैं, तुम्हारी जो इच्छा है वो सब्जेक्ट पढ़ लो, जिस सब्जेक्ट की इच्छा है वो सब्जेक्ट तुम यहां पर आराम से पढ़ लो, उस सब्जेक्ट की फैसिलिटी आपको यहां पर देखने को मिल जाएगी। सो दिक्कत परेशानी की कोई बात नहीं है, ठीक है जी, दिक्कत परेशानी की कोई बात नहीं है। आप एक फैसिलिटी और दे देता हूं, आप जैसे ये कोड लगाते हो आपको टेन परसेंट ऑफ मिल जाएगा, ठीक है। और एक और फैसिलिटी ले लो, चलो हटाओ, क्या कि जैसे ही आप ये कोड लगाते हो हमारे Unacademy के प्लेटफॉर्म पे बाकी जितने भी बैचेस हैं, बाकी जितने भी टीचर्स हैं, वो सारे टीचर, वो सारे बैचेस के लिए आपकी फ्री एंट्री हो जाएगी। आपको सिर्फ एक बैच की पेमेंट करनी है, ब्रह्मास्त्र के प्रीमियम बैच की, और बाकी सारे के सारे आप लोगों के लिए फ्री हो जाएंगे। पेमेंट कैसे होगी, बड़ा सिंपल प्रोसीजर है। आप Unacademy प्लस या आइकॉनिक का सब्सक्रिप्शन लेंगे, जैसे ही आप लेंगे आप ऑटोमेटिकली एनरोल हो जाएंगे। उसमें दिमाग नहीं लगाना सर ये बैच दिख रहा है, नहीं दिख रहा है, क्यों नहीं दिख रहा है, कब दिख रहा है, कहां दिख रहा है, कौन कौन आ रहा है, क्या आ रहा है, ठीक है। तो ये आप जैसे ही सब्सक्रिप्शन लेते हैं आप ऑलरेडी एनरोल हो जाओगे, पैसे की कोई टेंशन नहीं है। तो आइकॉनिक पे ही जाना, प्लस पे मत जाना, ठीक है, और एक्चुअल में टेंशन है तो आप प्लस पे चले जाओ। आइकॉनिक का जो प्राइसिंग पड़ती है वो करीब टू थाउजेंड रुपीज पर मंथ पड़ती है, जो कि बिल्कुल भी ज़्यादा नहीं है एक बारहवीं कक्षा के विद्यार्थी के लिए, अगर वो छह सब्जेक्ट्स पढ़ रहा है तो। ठीक है, तो तीन सौ रुपये चार सौ रुपये पर महीना पर सब्जेक्ट पढ़ रहा है, तो इससे कम मैं तो मैं छठी क्लास वाले को भी ना पढ़ाऊं। ठीक है, क्लियर हो गया। अब बात आती है जनाब पेमेंट कैसे कर सकते हैं सर। जो पेमेंट है बेटा, वो पेमेंट जो है आप तीन टुकड़ों में कर सकते हो। आप चाहो तो full payment in one go कर लो, आप चाहो तो ईएमआई ले लो स्पेसिफिक कार्ड्स के ऊपर, आप चाहो तो पार्ट्स के अंदर पेमेंट कर सकते हैं। ये तीन फैसिलिटी आपके ऊपर, अब आपकी इच्छा है कैसे ज्वाइन करना है। ठीक है, ध्यान रखें इंडिया की सबसे बड़ी नो डाउट आर्मी में आने का सिर्फ एक ही रास्ता है, वो है कि आप इस कोड की मदद से हमारे अनअकैडमी प्लस के और आइकॉनिक के सब्सक्रिप्शन को लेंगे। ठीक है जी, आप लोगों से कल दोपहर कब मिल रहा हूं मैं? कल दोपहर, दोपहर क्या शाम को छह बजे मिल रहा हूं। डिस्क्रिप्शन में मैंने पिन कर दिया है, वहां पर भी यही कोड लगाना है। गौरव जी का कोड लगाओ एंट्री पाओ, गौरव जी का कोड लगाओ एंट्री पाओ, फोकट की एंट्री है वो। जितना भी आज पढ़ा है सबके एमसीक्यू अपन लोग यहां पर कर रहे हैं। जनाब 8000 बच्चों पे आप कैसे फोकस करेंगे? बेटा जी 8000 बच्चों पे मेरा फोकस करना आवश्यक नहीं है। मेरा फोकस है कॉन्सेप्ट कराने पे, मेरा फोकस है आपकी प्रॉब्लम सुनने पर उसका सॉल्यूशन देने पे। बाकी पीछे 500 से ज्यादा फैकल्टीज हमने रखी हुई हैं जो कि हर बच्चे के ऊपर फोकस करेंगी। ठीक है जी, समझ में आ गया। तो आपसे मिलते हैं जनाब अगली वीडियो के साथ कल शाम को 6 बजे। जितने भी बालक बालिकाएं यहां मौजूद हैं, लिंक पर क्लिक करें और डायरेक्टली क्लास के अंदर एनरोल कर लें, क्योंकि क्योंकि सीट्स लिमिटेड होती है बेटा, और सीट्स लिमिटेड अगर हैं तो उनके लिए आपको फटाफट से अपना एनरोलमेंट करना पड़ेगा। ठीक है, मैं दिखा देता हूं कैसे आप लोगों को एनरोल करना है। ये अपनी कक्षा हो गई भाई, बहुत हाँ ठीक है, ठीक है।
गेस्ट बढ़ गए हैं।
ये जैसे ही आप इस लिंक पे क्लिक करेंगे आप डायरेक्टली पहुंच जाएंगे। ठीक है, आप डायरेक्टली क्लास के अंदर पहुंच जाएंगे। मेरे ही नेट को वाट लगनी है रहा। ठीक है, तो शाम को 6 बजे 28 तारीख को आपको यहां पे क्लिक करना है, आईडी वाईडी बना लेना और कोड इस्तेमाल करो गौरव जैन, फ्री की एंट्री आप लोग पा सकते हैं। आपसे मिलेंगे भाई लोग अगली वीडियो के साथ। आज रात का मौका है क्योंकि कल से सब्सक्रिप्शन की भीड़ 3 गुना बढ़ने वाली है। कल सुबेरे से सब्सक्रिप्शन की भीड़ 3 गुना बढ़ने वाली है। तो आज रात को आराम से सोच लो, जान लो, पहचान लो, मान लो, और उसके बाद फटाफट से जाके सब्सक्रिप्शन ले लेना फॉर प्लस और आइकॉनिक फॉर 12 मंथ, 2 महीने मेरी तरफ से फ्री मिलेगा। कोई बोले सर 9 महीने का ले ले, ले ले, 1 महीने का ले ले, भाड़ में जा, मत ले, नहीं देना। क्यों? पहले इस्तेमाल करे फिर विश्वास करेगा, कॉन्सेप्ट नहीं चलेगा। ठीक है जी, चलिए तो मिलते हैं अगली क्लास के साथ। अच्छा, ये जो सारी क्लासेस ब्रह्मास्त्र प्रीमियम होने वाली है, 0 लेवल से स्टार्ट होने वाली है, 0 से स्टार्ट होने वाली है। अब तक कुछ नहीं पढ़ा तो भी आई हो, सब कुछ पढ़ा तो भी आई हो। ठीक है, सब कुछ पढ़ा तो समझा दूंगा, तूने कुछ नहीं पढ़ा है, और कुछ नहीं पढ़ा तो समझा दूंगा, करा दूंगा तेरे को कि तू सब कुछ पढ़ लेगा। आपसे मिलते हैं जनाब अगली वीडियो के साथ। टिल देन भाई लोगों, सुप्रभात, नमस्कार, राम राम, चद्दर ओढ़ो तान के मस्त solo. Thank you so much, keep on watching.